जिन टाइट्रेशन को हम लोग आज स्टडी करने वाले हैं वो रेडॉक्स टाइट्रेशन का पार्ट है। लास्ट क्लास में तुम लोगों ने जो बेसिक टाइट्रेशन करना सीखा था वो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के ऊपर था। यानी कि अगर आपके पास नीचे आपका जो कोनिकल फ्लास्क होता है, अगर उसमें एसिड होता है तो ऊपर ब्यूरेट में आप बेस लेते हो, या फिर अगर आपके पास ऊपर ब्यूरेट में एसिड होता है तो फिर आप नीचे बेस लोगे। तो बेसिकली एसिड बेस टाइट्रेशन की जोड़ी कैसे चलती है? एसिड के साथ बेस का कॉम्बिनेशन होता है और बेस के साथ एसिड का कॉम्बिनेशन होता है। अगर ये कॉम्बिनेशन इसीलिए रखा जाता है ताकि दोनों आपस में रिएक्ट करें। अगर दोनों आपस में रिएक्ट ही नहीं करेंगे तो फिर रिएक्शन कैसे होगी? कैसे आप बता पाओगे कि वो दोनों और मतलब लॉ ऑफ इक्विवेलेंस से कैसे लगा पाओगे? तो दोनों के बीच में रिएक्ट होना बहुत ज़रूरी है ना, रिएक्शन होना बहुत ज़रूरी है। तो वैसे ही अभी हम लोग कौन सी वाली रिएक्शंस पढ़ने वाले हैं? सबसे पहले तो हम लोगों को रेडॉक्स के टाइट्रेशन सीखने हैं। रेडॉक्स के टाइट्रेशंस में हम लोगों को हमारे सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ दो टाइप के ही टाइट्रेशंस पढ़ने होंगे, ठीक है। हो सकता है और भी टाइट्रेशंस हो, और लेकिन पढ़ना हमें कितने हैं, सिर्फ दो टाइप के। और उसमें भी हम लोग इसकी पूरी प्रोसेस मेथडोलॉजी नहीं पढ़ते हैं। हम लोग सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है वो देखते हैं। तो एक होता है आयोडीमेट्रिक और दूसरा होता है आयोडोमेट्री, ठीक है। ये दो टाइप के टाइट्रेशंस आपके सामने हैं, आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस और दूसरे होते हैं iodometric titrations. Iod and iodo, these are the two words जो हम लोग यूजुअली आप लोगों के रेडॉक्स टाइट्रेशंस में यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे भी इनका जो फंडा है, जो इनका लॉजिक है, वो बहुत ही इजी रहता है। बस एक बात याद रखना, रेडॉक्स टाइट्रेशंस में कभी भी एसिड और बेस के पेयर्स नहीं आते, ठीक है। अगर एसिड और बेस के पेयर आने लगे तो फिर वो टाइट्रेशन रेडॉक्स टाइट्रेशन ना कहलाते हुए वो टाइट्रेशन आप लोगों का फिर कौन सा वाला टाइट्रेशन कहलाने लगेगा, that would be neutralisation, acid base titration, ठीक है। तो यहाँ पर कौन से वाले टाइट्रेशन आते हैं आप लोगों के, ऐसे टाइट्रेशन जिनमें आपके हो सकता है ब्यूरेट में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो और नीचे कोनिकल फ्लास्क में रिड्यूसिंग एजेंट हो, या फिर ऊपर में रिड्यूसिंग एजेंट नीचे में oxidising agent. So basically redox titration अगर आप पढ़ रहे हो तो रेडॉक्स टाइट्रेशन पढ़ते वक्त इस बात का आपको पता होना चाहिए कि you are going to study the combination of oxidising agent and the combination of what, reducing agent. इन दो लोगों के कॉम्बिनेशन की स्टडी आप यहाँ पर करेंगे, ठीक है, ओके। अब आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशन हम किसको कहते हैं? आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशन देखो कहा इसको जाता है जिसमें आप क्या लेते हो, आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस में आप क्या करते हो, एक रिड्यूसिंग एजेंट आप लेते हो। ये रिड्यूसिंग एजेंट आप लेते हो और उसके बाद इस रिड्यूसिंग एजेंट के साथ आप किसको रिएक्ट कराओगे, ऑब्वियसली एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को रिएक्ट कराओगे। और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो यहाँ पे लिया जाता है that would be iodine.
ठीक है, सॉलिड आयोडीन ये हम लेते हैं। और आयोडोमेट्रिक हम किसे कहते हैं? आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस हम उन टाइट्रेशंस को कहते हैं जिसमें हम लोग आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लिया है। ऑब्वियसली रेडॉक्स पढ़ रहे हो तो ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग की ही जोड़ी रहेगी, बट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लिया और ऑब्वियस है कि साथ में एक रिड्यूसिंग एजेंट लोगे, लेकिन यहाँ पे आप जो रिड्यूसिंग एजेंट लेते हो that reducing agent is आप लोगों का के आई। ठीक है, आप के आई लेते हो, के आई की रिएक्शन अगर किसी भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ कराया जा रहा है then that titration would be known as iodometric titrations. अगर आपने आई टू लिया है तो आई टू खुद एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसीलिए वो जिसके साथ रिएक्ट करेगा वो स्पीशीज क्या होनी चाहिए, आप लोगों की ऑक्सी, रिड्यूसिंग एजेंट होनी चाहिए। तो वो टाइट्रेशंस कैसे कहलाएँगे, आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस। ठीक है, इसके अलावा होता क्या है, अब जैसे मान लेते हैं एक स्पीशीज अगर रिड्यूस है कर रही है और दूसरी स्पीशीज अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो तुम ये कह सकते हो बेसिकली कि एक ऑक्सीडाइज्ड होगा और एक स्पीशीज आपकी क्या होगी, रिड्यूस्ड होगी, राइट। अच्छा, तो यहाँ पे मोटा मोटी तौर पर कम से कम तुम्हें इतनी जानकारी अपने दिमाग में रखनी है कि वेनेवर आप आई टू को रिएक्ट कराते हो किसके साथ, रिड्यूसिंग एजेंट के साथ, तो जो स्पीशीज बनती है that species is I negative. यानी हो क्या रहा है कि आपका जो आई टू है वो रिएक्शन से पहले वो क्या था, आयोडीन था, और रिएक्शन खत्म होने के बाद that iodine convert itself into I negative, वो खुद को किसमें कन्वर्ट कर लेता है, आई निगेटिव में। और आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस में जस्ट इसका उल्टा होता है, हम लोग जो भी आपका के आई लेते हैं, इनिशियली आपके पास आई निगेटिव होता है, के आई मतलब आई निगेटिव है ना, क्योंकि के अगर प्लस वन है तो ऑब्वियसली आई आप लोगों का माइनस वन होगा। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ में अगर आपने आई निगेटिव लिया तो रिएक्शन होने के बाद वो खुद को क्या बना लेता है, आई टू बना लेता है। तो ये एक बेसिक डिफरेंस था आपके आयोडो और आयोडो आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस में। ये डिफरेंस तुम्हें याद रखना है कि आयोडो में और आयोडी में कहाँ से कहाँ चेंज होता है, रिएक्टेंट साइड में कौन होता है, प्रोडक्ट साइड में कौन होता है, सब कुछ, सब कुछ मतलब सब कुछ। ठीक है। अच्छा, क्या रेडॉक्स टाइट्रेशन में हम लोग सिर्फ आयोडीन या फिर आयोडाइड को ही अपना एज एन ऑक्सीडाइजिंग या फिर as an reducing agent use करते हैं क्या? नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हम लोगों के पास और भी बहुत सारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं या फिर और भी बहुत सारे रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं जिनको हम लोग रेडॉक्स टाइट्रेशंस में यूज कर सकते हैं। लेकिन जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पे लेते हैं के एम एन ओ फोर। हो सकता है स्कूल लेवल पर आप सभी लोगों ने के एम एन ओ फोर को देखा हो, इंटेंस पर्पल कलर का सोल्यूशन होता है। आ, वैसे के एम एन ओ फोर और K two C R two O ये हमारी केमिस्ट्री के बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो क्या मैं रेडॉक्स में के एम एन ओ फोर को यूज़ नहीं कर सकती क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। वैसे भी कौन सी मुझे रियल लाइफ में जाकर क्या करनी है, एप्लीकेशन करनी है, कौन सा मुझे रियल लाइफ में जाके टाइट्रेशन करना है, मुझे तो वैसे भी थियोरेटिकल कागज पे जो क्वेश्चंस दिए होंगे मुझे उन क्वेश्चंस को बस सॉल्व करना है। तो वहाँ पे हो सकता है कि के एम एन ओ फोर हो, हो सकता है वहाँ पे K two C R two seven हो, वहाँ पे कुछ भी हो सकता है। बट द क्वेश्चन is क्या हम लोग के एम एन ओ फोर को as an oxidising agent use कर सकते हैं क्या? ठीक है, तो बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन के एम एन ओ फोर का एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है, ठीक है, वो ये है कि जब भी आप के एम एन ओ फोर का स्टैंडर्ड सोल्यूशन बनाते हो, ठीक है, अगर मैं ये कहूँगी कि के एम एन ओ फोर आप लोगों का एक बहुत ही अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो क्या मैं उसको आयोडीन की जगह हम यूज़ कर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल हम उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन के एम एन ओ फोर का सिर्फ एक ही ड्रॉबैक होता है कि जब भी आप के एम एन ओ फोर का सोल्यूशन बनाते हो, ठीक है, तो आपको इसका सोल्यूशन बनाते वक्त आपको एक्सट्रीम केयर रखनी पड़ती है, ठीक है। वो एक्सट्रीम केयर ये होती है कि उस सोल्यूशन में गलती से भी ट्रेस अमाउंट में भी आपका कोई भी ऐसी स्पीशीज नहीं आ जानी चाहिए जो कि के एम एन ओ फोर के रिस्पेक्ट में एक रिड्यूसिंग एजेंट का काम करे, ठीक है। हमें क्या करना पड़ता है while preparing it solution that, uh, that, uh, no reducing agent, ठीक है, should be present in it, should be present in it. कोई भी इंसान जानबूझकर ऑब्वियस है कि सोल्यूशन बनाते वक्त उसको कंटामिनेट नहीं करेगा, बट कई बार गलती से हो सकता है कोई दूसरा रिड्यूसिंग एजेंट वहां पे मौजूद हो। अब ऐसे दूसरे रिड्यूसिंग एजेंट के मौजूद होने से क्या हो जाएगा, आप लोगों का दिक्कत ये हो जाएगी कि एक्चुअल में के एम एन ओ फोर को किसी और को रिड्यूस करना था, मतलब के एम एन ओ फोर को किसी दूसरे को ऑक्सीडाइज करना था। के एम एन ओ फोर खुद एक क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, है ना। अगर आप टाइट्रेशन कराते तो आप नीचे कोनिकल फ्लास्क में कोई ना कोई रिड्यूसिंग एजेंट लेते, बट आपने क्या किया, आप जब भी ऊपर से tip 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 K M N O four डालते, वो के एम एन ओ फोर जो नीचे फ्लास्क में रिड्यूसिंग एजेंट है उसको क्या कर देता, ऑक्सीडाइज कर देता के एम एन ओ फोर उसको। बट अगर के एम एन ओ फोर के पास खुद उसके सोल्यूशन के अंदर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मौजूद होगा तो एक्चुअल में होगा क्या कि किसी दूसरे को ऑक्सीडाइज करने से पहले उसका कुछ पार्ट तो खुद के अंदर के रिड्यूसिंग एजेंट को ऑक्सीडाइज करने में खत्म हो गया। तो एक्चुअल में जो तुम्हें आंसर मिलेगा कि इतना के एम एन ओ फोर use हो गया है, क्या वो एक्चुअल में उतना के एम एन ओ फोर नीचे रखे हुए कोनिकल फ्लास्क के रिड्यूसिंग एजेंट को ऑक्सीडाइज करने के लिए यूज हुआ होगा क्या? नहीं, बल्कि वो आपका कोनिकल फ्लास्क के अंदर रखा हुआ रिड्यूसिंग एजेंट को भी उसने के एम एन ओ फोर ने यूज, मतलब के एम एन ओ फोर use हुआ है वहां पे भी, और खुद के अंदर भी अगर मान लेते रिड्यूसिंग एजेंट मौजूद है तो वहां पे भी। सो इनडायरेक्टली आप लोगों को एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिलेगी।
सो देयरफॉर हम लोग क्या करते हैं, जनरली के एम एन ओ फोर को अवॉइड करते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हम लोग यूज नहीं करते, करते हैं, बट जनरली हम लोग क्या करते हैं, इसको अवॉइड करते हैं। और के एम एन ओ फोर क्योंकि बहुत ही जल्दी कंटेमिनेट हो जाता है, तो इसीलिए हम लोग इसको अवॉइड करके कुछ दूसरे सब्सटेंसेस को यूज करते हैं। तो देयरफॉर टाइट्रेशंस में जो बहुत ही कॉमनली यूज किया जाता है that is iodine या फिर आयोडाइड, ठीक है। अगर आपने आयोडीन यूज किया है टाइट्रेशंस में तो उस टाइट्रेशन को कहते हैं आयोडोमेट्री या आयोडोमेट्रिक, ठीक है। अगर लेकिन आपने वहाँ पे आयोडाइड का इस्तेमाल किया है तो आयोडाइड का इस्तेमाल करते वक्त वो चीज क्या कहलाने लगती है, आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस, ठीक है। वो क्या कहलाने लगेगी, आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन। सिंपल है, आसान भाषा में, ठीक है। और थोड़ा सा इसको इलेबरेट करते हैं आयोडो और आयोडी के बारे में, थोड़ी बेसिक जानकारियाँ इकट्ठा कर लेते हैं कि आखिर इनका वर्किंग फंक्शन कैसा है, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि तुम्हें लैब में जाना है, लैब में जाने के बाद तुमको सही में जाके रिएक्शंस करनी है, प्रैक्टिकल करके दिखाना है, बट स्टिल तुम्हें पता होना चाहिए कि किस तरीके से ये एक्चुअली फंक्शन करता है। तो देखो बहुत ही सिंपल होता है। यहाँ पर आपने क्या किया, आपने आयोडीन लिया। आयोडीन खुद एक क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो ऑब्वियसली आयोडीन के प्रेजेंस में आप कोई भी एक दूसरा रिड्यूसिंग एजेंट ले लेते हो। अब आयोडीन उस रिड्यूसिंग एजेंट को क्या करता है, ऑक्सीडाइज कर देता है और खुद को किसमें कन्वर्ट कर देता है, यहाँ पे मैं लिख सकती हूँ reducing agent is been oxidised, मतलब राइट साइड में जो मुझे प्रोडक्ट मिला वो एक ऐसा प्रोडक्ट मिला जो रिड्यूसिंग एजेंट का ही पार्ट है बट उसका ऑक्सीडाइज फॉर्म है। और आप लोगों को साथ ही साथ में यहाँ पे क्या मिलता है, आप लोगों को आई निगेटिव मिलता है। तो this was all about iodimetric titrations. लेकिन यहाँ पे जो मैं बोल रही हूँ कि हम कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट ले सकते हैं, but there are specific reducing agents that we specially use in case of iodimetric titrations, ठीक है। हम लोग कुछ ऐसे, अ, क्या कहते हैं, अ, रिड्यूसिंग एजेंट्स लेते हैं ज-, जिनको आपका आयोडीन ऑक्सीडाइज कर सकता है, लेकिन कोई भी नहीं लेना है। यहाँ से मेरे को एक वर्ड हटा देना चाहिए, एनी। क्यों, क्यों नहीं ले सकते, क्योंकि जो आयोडीन है, मैं मानती हूँ कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लेकिन बेचारा ये कैसा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, वीक। अगर ये वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा तो क्या ये सबको ऑक्सीडाइज करने की एबिलिटी रखता होगा क्या? ऑब्वियसली not, ये सबको तो ऑक्सीडाइज कर नहीं सकता। सो देयरफॉर हम यहाँ पर आप लोगों के कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पर नहीं ले सकते। बहुत ही कॉमन कुछ रिड्यूसिंग एजेंट हम लोग यहाँ पर लेते हैं जो कि आयोडीन के साथ रिएक्ट कर सकता है, जिसमें से पहला नाम है आपके N A two S two O three का, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आपके पास N A two A S O three हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे आपके पास N A two S N O two हो सकता है। ये वो कुछ रिड्यूसिंग एजेंट्स के नाम हैं जो तुम यहाँ पर क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो, जिन्हें आपका वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यानी कि आप लोगों का आयोडीन क्या कर सकता है, ऑक्सीडाइज कर सकता है। ठीक है, तो ये पूरी कहानी थी किस चीज की, आपके आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस की। बट चाहे आप आयोडीमेट्री पढ़ो या सादा न्यूट्रलाइजेशन वाला टाइट्रेशन पढ़ो या आयोडोमेट्रिक पढ़ो, हर टाइट्रेशन का एक बेसिक फंडामेंटल नियम होता है लॉ ऑफ इक्विवेलेंस सभी टाइट्रेशंस का। और ये जो सारे के सारे टाइट्रेशंस हैं, इन लोगों का फंडामेंटल लॉजिक क्या होता है, अगर आप एसिड और बेस के बीच में टाइट्रेशन कर रहे हो तो आप क्या लगाओगे, number of gram equivalents of acid equal to number of gram equivalents of base, खत्म। अब सिंस यहाँ पे हम लोग रेडॉक्स टाइट्रेशंस कर रहे हैं तो एसिड और बेस जैसे वर्ड्स तो यूज होंगे नहीं, बट जो प्रिंसिपल यहाँ पे यूज होगा, जिस प्रिंसिपल के वाया आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे वो एक ही होगा जो आपने एसिड बेस टाइट्रेशन में भी पढ़ा है। वो क्या कि आपके पास कितने ग्राम इक्विवेलेंट्स हैं किस चीज के, आपके एसिड्स के, इक्वल टू आपके पास कितने ग्राम इक्विवेलेंट्स है किस चीज के, आपके बेस के। दिस इज नोन एज आपका working principle behind the iod iodometric titrations. ठीक है, तो ये आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस की एक छोटी सी कहानी। अब आ जाते हैं हम लोग, अच्छा यहाँ पे हेडिंग दे देना ज़रूर कि ये जो डिस्क्रिप्शन दिया गया है ये किसको लेकर दिया गया, आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस को देखकर दिया गया है। सेकेंड टॉपिक जो हम लोगों का टॉपिक ऑफ कंसर्न है दैट इज आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस। जैसे कि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस में हम लोग आई टू का इस्तेमाल नहीं करते, हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, आई निगेटिव। अब आई निगेटिव मार्केट में ऐसा तो मिलता नहीं है, हाय मैं आई निगेटिव मिल रहा हूँ मुझे खरीद कर लेकर जाओ। आप उसको या तो एन ए आई के प्रेजेंस में यूज करते हो या फिर के आई के प्रेजेंस में यूज करते हो, एंड यूजुअली हम के आई यूज करते हैं, पोटेशियम आयोडाइड। ठीक है, सोडियम आयोडाइड हम बहुत ही कम यूज करते हैं। और मैं बता दूँ इसको हम लोग, पहला पॉइंट तो ये याद रखो, जैसे आयोडीमेट्रिक था ना, that is known as direct method of redox titration, लेकिन जो आयोडोमेट्रिक है इसको हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का इनडायरेक्ट मेथड कहते हैं टाइट्रेशन का। क्यों इसको इनडायरेक्ट मेथड कहते हैं आगे समझ जाओगे तुम लोग। अब देखो आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस में होता क्या है, आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस में हम के आई का इस्तेमाल करते हैं और के आई खुद एक क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट होता है।
के आई खुद क्या होता है? रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा अब अगर ये खुद एक रिड्यूसिंग एजेंट है तो जिसके साथ ये रिएक्ट कर रहा है, वो स्पीशीज क्या रही होगी? वो स्पीशीज एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रही होगी। रिएक्शन के बाद क्या हो गया होगा? जो स्पीशीज रिएक्शन से पहले ऑक्सीडाइजिंग एजेंट थी, ठीक है, वही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अभी के आई के साथ रिएक्ट करके क्या हो चुका है? आप लोगों का रिड्यूस्ड हो चुका है। और जो आई निगेटिव था, वो आई निगेटिव किसमें कन्वर्ट हो चुका है? आप लोगों के आई टू में कन्वर्ट हो चुका है। ठीक है, किसमें कन्वर्ट हो चुका है? ये आई निगेटिव आप लोगों के आई टू में। अब क्या रिएक्शन यहीं पे खत्म हो जाती है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। यही तो खास बात है आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस की। आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस में ये जो आप लोगों का आई टू है ना, ये आई टू को हम कलेक्ट करते हैं। बेसिकली ये आई टू जो होता है गैस फॉर्म में होता है, इसे कलेक्ट करते हैं। कैसे करते हैं वो आपका कंसर्न नहीं है, बट इसे कलेक्ट कर लिया गया, ठीक है, इसे कलेक्ट कर लिया गया। इस कलेक्टेड आई टू में हम लोग ढेर सारी क्वांटिटी में, ठीक है, ढेर सारी क्वांटिटी में एक्सेस अमाउंट में क्या डालेंगे? अपना दिमाग खुद लगाओ, क्या डालना चाहिए मुझे आई टू में। अब अपना दिमाग सोचो कि आई टू खुद एक वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो इतना तो मतलब श्योर है कि मुझे आई टू को अगर किसी ना किसी के साथ रिएक्ट कराना है तो मुझे इसको रिएक्ट करवाते वक्त उसके अंदर कोई एक आपका रिड्यूसिंग एजेंट डालना होगा। तो इस आई टू के अंदर हम लोग बहुत सारा क्या डाल देते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट डालते हैं। और ये रिड्यूसिंग एजेंट क्या करता है, उस आई टू को वापस से किसमें कन्वर्ट कर देता है, आई निगेटिव में। और ऑब्वियस है कि जो भी आपका रिड्यूसिंग एजेंट था वो कन्वर्ट हो जाता है, कन्वर्ट रिड्यूसिंग एजेंट कन्वर्ट हो जाता है ऑब्वियसली, या फिर कन्वर्ट नहीं बोलना चाहिए, आप लोगों का क्या हो जाता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो तुम्हें लगेगा कि जब हमने स्टार्टिंग ही मैडम आपके आई निगेटिव से की थी, तो उस आई निगेटिव को घुमा फिरा के पहले आपने आई टू बनाया, फिर आई टू को आपने कलेक्ट किया, फिर आपने उसको एक दूसरे रिड्यूसिंग एजेंट के साथ डाला, और फिर वहाँ से जो आप लोगों का आई निगेटिव आया, ये क्यों कर रहे हो? मतलब बेसिकली यहाँ पे आप टोटल रिएक्शन को कितने स्टेप्स में कर रहे हो? यहाँ पे टोटल टू स्टेप्स में। और जनरली जो यहाँ पे हम लोग रिड्यूसिंग एजेंट आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस में यूज करते हैं ना, that are आप लोगों का थायोसल्फेट सोल्यूशन। ठीक है, क्या यूज करते हैं हम लोग, N A two S two O three. ठीक है, इसका स्ट्रक्चर अगर भूल गए हो तो थोड़ी पुरानी नोट्स कॉपी को रिवाइज कर लेना, that would be great. हम ये यूज करते हैं, यहाँ पे हम इसके साथ इसको रिएक्ट करवाते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का हाइपो सोल्यूशन कहते हैं। ये तुम्हें पता होना चाहिए कि what do you mean by the term hypo solution. कई बार हो सकता है पेपर में डायरेक्ट सवाल पूछ लिया जाए कि बताओ ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है हाइपो सोल्यूशन का, तो जिसको हाइपो सोल्यूशन ही नहीं पता है वो क्या करेगा। किसी को अगर ये पूछ लिया जाए कि हाइपो सोल्यूशन आपके आयोडीमेट्री में यूज होता है कि आयोडोमेट्री में यूज होता है, तो ये भी पता नहीं होगा। ठीक है, तो इस मेथड को हम क्यों यूज कर रहे हैं?
क्यों आपने यहाँ पे आयोडोमेट्रिक मेथड को यूज किया? क्योंकि यूजुअली हम इस मेथड को यूज करके हमारे पास जितने भी आप लोगों के ऑल टाइप के जितने भी हम लोगों के पास क्या होते हैं, आप लोगों के स्ट्रॉन्ग एजेंट्स होते हैं, उन सभी की टाइट्रेशंस हम कर सकते हैं। बट यहाँ पर इसकी कैलकुलेशंस कैसे करेंगे? अब देखो यहाँ पे टोटल दो स्टेप्स में रिएक्शन हो रही है। अगर मैं स्टेप नंबर वन के अकॉर्डिंग जाऊं तो स्टेप नंबर वन के अकॉर्डिंग के आई एक रिड्यूसिंग एजेंट है और ओ ए एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो हम लोग एक रूल बनाएंगे। क्या रूल बनाएंगे कि जितने भी ग्राम इक्विवेलेंट है किसके, स्टेप नंबर वन में जो के आई है उसके इक्वल टू जितने भी ग्राम इक्विवेलेंट्स है किसके, आपकी स्टेप नंबर वन में जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे, बिल्कुल होंगे। अगर मैं यही सेम चीज स्टेप नंबर टू को देख के लिखना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकती हूँ कि स्टेप नंबर टू में जो आप लोगों का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो कौन है, आई टू। आई टू आप लोगों का एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो ग्राम इक्विवेलेंट I to के इक्वल कर दो, किस चीज के इक्वल कर दो आप, ग्राम इक्विवेलेंट किसके, उसके रिड्यूसिंग एजेंट के। तो सेकंड स्टेप में रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, हाइपो सोल्यूशन। तो इस तरीके से don't you think कि तुम्हें यहाँ पे दो इक्वेशंस मिल गई। अगर तुम्हें यहाँ दो इक्वेशंस मिल गई हैं तो तुम्हें ही लगता है इन दो इक्वेशंस को यूज करके हम अपनी लाइफ का आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन का एक सबसे इंपॉर्टेंट कंक्लूजन निकालने जा रहे हैं। इक्वेशन नंबर मतलब स्टेप नंबर वन और स्टेप नंबर टू को अगर मैं कंबाइन अपनी आंखों से देखूं, अपनी कंबाइंड नजरों से देखूं, तो मैं स्टेप नंबर वन और स्टेप नंबर टू को देख के क्या ये नहीं कह सकती कि जितने भी ग्राम इक्विवेलेंट्स मेरे पास हैं, किस चीज के ग्राम इक्विवेलेंट्स, हाइपो सोल्यूशन के, वो बेसिकली इक्वल हो जाएगा किस चीज के ग्राम इक्विवेलेंट्स, किस चीज के, आप लोगों के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के, जो कि स्टेप नंबर वन में है। ऐसा मैं क्यों लिख रही हूँ? क्योंकि स्टेप नंबर वन में जितनी भी आई निगेटिव थी बेसिकली वो सारी की सारी आई निगेटिव आई टू में कन्वर्ट हुई, और सारी की सारी आई टू जो प्रोड्यूस हुई थी, हम ये मान के चल रहे हैं कि सारी की सारी आई टू हम लोग कलेक्ट करने में सक्सेसफुल भी रहे, और सारी की सारी आई टू को कलेक्ट करने के बाद हम रिएक्ट करवा रहे हैं किसके साथ, हाइपो के साथ। तो बेसिकली हाइपो के साथ कौन रिएक्ट कर रहा है? बेसिकली हाइपो के साथ वो आई टू रिएक्ट कर रही है जो स्टेप नंबर वन में बनी, और स्टेप नंबर वन में बनी हुई आई टू क्यों है? क्योंकि आई निगेटिव की वजह से बनी है। So therefore I can write this conclusion. ये कंक्लूजन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस कंक्लूजन से ही सारे आप लोगों के आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस के सवाल आपको बनेंगे, ठीक है। बट जब भी तुम रेडॉक्स टाइट्रेशंस करो तो कुछ बेसिक नियम, कुछ नोट्स तुम्हारे पास होने चाहिए जो तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। अगर तुम्हें वो सारी चीज़ें नहीं पता हैं तो तुम्हें कई बार रेडॉक्स रिएक्शंस को लिखने में कैसा हो सकता है, तकलीफ महसूस हो सकती है, क्योंकि रेडॉक्स टाइट्रेशंस में आपको ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर बार रिएक्शन लिख कर दी जाए, कई बार आप लोगों को चीज़ें पता होनी चाहिए। तो अभी जो मैं नोट लिखवा रही हूँ, ये नोट मैं स्ट्रिक्टली तभी लिखवा रही हूँ कि जब आप लोगों का के एम एन ओ फोर को हम लोग यूज़ कर रहे हैं एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ठीक है। अगर के एम एन ओ फोर खुद एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में मतलब ऐसा बिहेव कर रही है तो ऑब्वियस है कि वो दूसरों को ऑक्सीडाइज कर रही होगी, तो वो दूसरे लोग कौन? अगर मान लेते हैं के एम एन ओ फोर के साथ कोई एफ ई टू प्लस है, या फिर मैं उल्टी भाषा में कहूँ तो अगर के एम एन ओ फोर के साथ एफ ई टू प्लस है या एफ ई टू प्लस के साथ के एम एन ओ फोर है, तो के एम एन ओ फोर के होने की वजह से एफ ई टू प्लस किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एफ ई थ्री पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर मान लेते हैं आप लोगों के पास कुछ इस तरीके की चीज़ है H three S B O three, तो के एम एन ओ फोर के होने की वजह से वो खुद को किस में कन्वर्ट कर लेगा, H three S B O four में कन्वर्ट कर लेगा। अगर तुम्हारे पास एस एन टू पॉजिटिव है तो S N two positive convert हो जाएगा एस एन फोर पॉजिटिव में, बीच में एरो लगा लेना। अगर तुम्हारे पास टिटेनियम की वैलेंसी थ्री पॉजिटिव है तो कन्वर्ट हो जाएगा टिटेनियम फोर प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर तुम्हारे पास यूरेनियम फोर पॉजिटिव है तो वो कन्वर्ट हो जाएगा U O two two positive में। तो ये वाली चीज़ ना एक्चुअल में उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ये जो मैंने बताया ना यूरेनियम वाला, ये उतना ज़्यादा आप लोगों का इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, अगर आपके पास, अ, ये है H two S, H two S मतलब आपकी हाइड्रोजन सल्फाइड की गैस, तो ये खुद को कन्वर्ट कर लेती है सल्फर में, ये पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास हाइड्रोजन पर ऑक्साइड है एच टू ओ टू, तो वो कन्वर्ट हो जाएगा H two O plus O two में। अगर तुम्हारे पास ऑक्सलेट है, ठीक है, या फिर मैं कहूँ ऑक्सैलिक एसिड है, तो खुद को कन्वर्ट कर लेगा किस चीज़ में, सी ओ टू में। तो ये जो बेसिक कन्वर्जन्स होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपके पास N O two negative ion है, नाइट्राइट आयन है, तो वो खुद को कन्वर्ट कर लेगा किसमें, नाइट्रेट आयन में। ये सारे कन्वर्जन्स तुम लोगों को देखने को मिलेंगे किसके साथ, आप लोगों के आपके के एम एन ओ फोर अगर एज एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को आप इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको ये सारे के सारी चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब हम लोगों को रेडॉक्स रिएक्शंस के कुछ बेसिक, अ, एग्जाम्पल्स देख लेने चाहिए, जिन एग्जाम्पल्स के ऊपर तुम बेसिकली रेडॉक्स टाइट्रेशन करना सीखोगे। अब मैं बता दूँ, रेडॉक्स टाइट्रेशन का एक सिंपल सा नियम है, क्वेश्चन उठाओ, क्वेश्चन में पहचानो कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, और वहाँ पे सिंपल सा कंसेप्ट लगा दो कि जितने ग्राम इक्विवेलेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के हैं उतने ही ग्राम इक्विवेलेंट रिड्यूसिंग एजेंट के हैं। फिर ग्राम इक्विवेलेंट को कैसे लगाते हैं ये आप लोग already basic of basics of titration वाले पार्ट में ऑलरेडी सीख चुके हो। बस वो जो भी गिवन है उसके अकॉर्डिंग फॉर्मूला अप्लाई करो, गिवन वैल्यूज पुट करो, जो टू फाइंड करना है वो ऑटोमेटिकली निकल के कैसा हो जाएगा, तुम्हारे हाथ में आ जाएगा।
ठीक है, खत्म, और कुछ भी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं है। तो बेसिकली यही तुम लोगों का रेडॉक्स टाइट्रेशंस थे। तो रेडॉक्स टाइट्रेशंस ऐसी कोई खतरनाक चीज़ नहीं है कि हाँ हमको नहीं बनेगा, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। बस अभी तक मैंने जितनी भी बक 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 की, उस पूरी बक बक का एक सारांश निकालो, ठीक है, कि जैसे न्यूट्रलाइजेशन टाइट्रेशंस थे वैसे ही रेडॉक्स टाइट्रेशंस है, बस फर्क इतना है कि एसिड बेस की जोड़ी के बजाय यहाँ पे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट की जोड़ी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। अच्छा, और उसके अलावा हम लोगों को कुछ और चीज़ें थोड़ी बहुत ध्यान रखनी है कि जब भी हम लोग रेडॉक्स टाइट्रेशंस करते हैं तो रेडॉक्स टाइट्रेशंस करते वक्त पूरे क्वेश्चन में हम ये मान कर चलेंगे कि जो भी स्पीशीज हमको दी गई है, चाहे आप न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन करो, जो भी आपको स्पीशीज दी गई है, या तो वो हंड्रेड परसेंट न्यूट्रलाइज हुई होगी, या तो वो हंड्रेड परसेंट ऑक्सीडाइज हुई होगी, या तो वो हंड्रेड परसेंट आप लोगों की क्या हुई होगी, रिड्यूस हुई होगी। ऐसा नहीं कि आपने वन ग्राम का सैंपल लिया था जिसमें से पॉइंट नाइन ग्राम आपका ऑक्सीडाइज हो गया और पॉइंट वन ग्राम आपका अनऑक्सीडाइज है, ये वाली चीजें नहीं करेंगे हम लोग, बराबर। अगर आपको लैब में मैलेट से सैंपल टेस्ट करने को दिया गया, आपको पता लगाना है कि उस सैंपल का कंसंट्रेशन कितना है, लेकिन आपको कुछ नहीं पता सिवाय इसके कि वो सैंपल एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो आप क्या करोगे, उसकी रिएक्शन किसके साथ करवाओगे, रिड्यूसिंग के साथ। अगर आपको एक ऐसा टेस्ट करने के लिए सैंपल दिया गया जो खुद एक रिड्यूसिंग एजेंट है, तो आप उसका टेस्ट किसके साथ करवाओगे, एक आपके किसके साथ, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ। फिर इस हिसाब से हम लोग दो मेथड यूज करते हैं, direct, indirect. Direct method is iodimetric और direct method, indirect method is iodometric, बराबर। आयोडी में कुछ नहीं करना है, आयोडीन लेना है और दूसरा एक रिड्यूसिंग एजेंट लेते हैं और आपको वहां से आई निगेटिव मिल जाता है। सिंपल सा लॉ ऑफ इक्विवेलेंस लगाना है आई टू और आपके उस पर्टिकुलर रिड्यूसिंग एजेंट के बीच में। बट अगर आप आयोडोमेट्री यूज कर रहे हो, ठीक है, और उसमें भी आप लोगों को क्या करना रहता है, पहले के आई का इस्तेमाल करना होता है, उसके साथ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, के आई कन्वर्ट होता है आई टू में, उस आई टू को कलेक्ट किया जाता है और फिर उस आई टू को हम आपके यूजुअली हाइपो सोल्यूशन के साथ ट्रीट करवाते हैं और हाइपो सोल्यूशन के साथ ट्रीट करवाने के बाद आप लोग वहां पर कंसेप्ट लगाते हो, वो क्या होता है लॉ ऑफ इक्विवेलेंस में कि जितने भी ग्राम इक्विवेलेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के हैं equal to gram equivalent of आप लोगों का what reducing agent. Usually step number one, step number two सबको लगाना आता है, बट स्टेप नंबर वन और स्टेप नंबर थ्री का जो कंक्लूजन रिजल्ट है, ये कंक्लूजन रिजल्ट आपको याद रखना है कि स्टार्टिंग के स्टेप में लिया गया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और सेकेंड स्टेप में लिया गया हाइपोसोल्यूशन।
इन लोगों का भी आपस में ग्राम इक्विवेलेंट क्या होते हैं, आप लोगों के इक्वल होते हैं। ठीक है, तो आप वैसे बहुत सारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज कर सकते हो, बट हम लोग बहुत ही कम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करते हैं, जिनमें से एक हम लोगों का पसंदीदा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो है के एम एन ओ फोर। ठीक है, के एम एन ओ फोर आपको याद रखना है, बराबर। हाँ, लेकिन के एम एन ओ फोर की एक सबसे बुरी आदत है कि ये जो आपका के एम एन ओ फोर है ना, इस के एम एन ओ फोर को स्टैंडर्डाइजेशन चाहिए होती है। अब अगर किसी को इस पर्टिकुलर पॉइंट पे ये वर्ड का मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि मैडम स्टैंडर्डाइजेशन क्या होता है, तो इससे पहले वाला जो आप लोगों का, ठीक है, जो वीडियो है वो देखो। ठीक है, के एम एन ओ फोर को आप किसी भी कंडीशन में यूज कर सकते हो, आप इसको एसिडिक में भी यूज कर सकते हो, आप इसको बेसिक में भी यूज कर सकते हो, आप इसको न्यूट्रल मीडियम में भी आप यूज कर सकते हो। लेकिन अगर मान लेते हैं के एम एन ओ फोर के बदले में तुमने यूज किया होता लेट से K two C R two O seven, तो मैं बता दूँ K two C R two O seven को आप सिर्फ और सिर्फ एसिडिक मीडियम में यूज कर सकते हो। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग कुछ क्वेश्चंस के ऊपर बातचीत करते हैं। बट क्वेश्चंस के ऊपर बातचीत करने से पहले अगेन मैं नोट्स में और भी पॉइंट्स इंक्लूड करवा देती हूँ। वैसे ये सारे पॉइंट्स कभी ना कभी पढ़ाए गए हैं, बट मैं ऐसा मान के चलती हूँ कि तुम भूल गए होगे। पहला पॉइंट ये कि आप लोगों का जो इक्विवेलेंट वेट होता है वो क्या होता है, molecular weight divided by valency factor. तो इससे ये समझ जाओ कि आपको वैलेंसी फैक्टर निकालते आना चाहिए। पॉइंट नंबर थ्री, अगर मेरे पास के एम एन ओ फोर है, के एम एन ओ फोर को मैं एसिडिक मीडियम में भी यूज़ कर सकती हूँ, के एम एन ओ फोर को हम लोग न्यूट्रल मीडियम में भी यूज़ कर सकते हैं, के एम एन ओ फोर को हम लोग बेसिक मीडियम में भी यूज़ कर सकते हैं। जब हम के एम एन ओ फोर की ऑक्सीडेशन नंबर देखते हैं तो के एम एन ओ फोर की ऑक्सीडेशन नंबर होती है प्लस सेवन, लेकिन जब हम इसको स्ट्रांगली एसिडिक मीडियम में यूज़ करते हैं तो बेचारा कन्वर्ट हो जाता है एम एन टू प्लस में और इसका वैलेंसी फैक्टर कहलाता है कितना, पाँच। अगर मैं के एम एन ओ फोर को, अ, न्यूट्रल या फिर कह सकते हो वीकली एसिडिक मीडियम में यूज़ करती हूँ तो ये एम एन फोर पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाता है और इसका वैलेंसी फैक्टर होता है कितना आपका तीन। और अगर इसको हम लोग बेसिक मीडियम में यूज़ करते हैं, ठीक है, तो बेसिक मीडियम में यूज़ करने पे ये एम एन सिक्स पॉजिटिव में कन्वर्ट होता है, ठीक है, और सिक्स पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाने के बाद अब एक मिनट, एक मिनट, एक minute, M N O four six negative, नहीं नहीं, हाँ सिक्स में, और इसका ए आर, इसका जो वैलेंसी फैक्टर होता है वो कितना होता है वन, बस ये तुमको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट सूचना है के एम एन ओ फोर को लेकर कि जब भी हम के एम एन ओ फोर को एसिडिक मीडियम बनाने की सोचते हैं, ठीक है, हम लोग एच सी एल को यूज़ नहीं करते। यहाँ नहीं लिखती ये मैं ऑलरेडी पॉइंट्स कभी ना कभी किसी ना किसी क्लास में ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ, मैं सारी चीज़ों को अभी रिपीट कर रही हूँ, ठीक है। जब भी हम लोगों को के एम एन ओ फोर को एसिडिक बनाना होता है, ठीक है, in order to make K M N O four आप लोगों का एसिडिक। ठीक है, हम लोग सिर्फ और सिर्फ क्या यूज करते हैं, we only use H two S O four. हम लोग क्या यूज करते हैं, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का H two S O four. हम लोग एच सी एल, अगर आप बोलोगे मैडम आप एच सी एल भी तो एक एसिड है, आप उस एसिड को यूज करके के एम एन ओ फोर को एसिडिक बना दो तो नहीं। दिक्कत ये होती है कि आपका जो सी एल नेगेटिव होता है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, सी एल टू में। मतलब K M N O four C L negative को किसमें कन्वर्ट कर देता है, के सी एल टू में। तो के एम एन ओ फोर का काम क्या था, किसी दूसरे को कन्वर्ट करना। तो बेसिकली इसने क्या किया, उसको कंटेनर में जो सी एल नेगेटिव दिखा उसने उसी को क्या कर दिया, आप लोगों का ऑक्सीडाइज कर दिया। मैंने पहले ही कहा था के एम एन ओ फोर को बनाते वक्त एक बात का बहुत इंपॉर्टेंट ख्याल रखना पड़ता है कि गलती से भी आपका जो के एम एन ओ फोर है वो क्या नहीं होना चाहिए, उसके साथ में कोई रिड्यूसिंग एजेंट नहीं होना चाहिए, नहीं तो किसी दूसरे को रिड्यूस करने से पहले वो अपने आप वाले को ही अंदर में क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा। तो यही हो रहा है, एच सी एल को उसने क्या कर दिया, रिडक्शन। एच सी एल खुद एक क्या था, रिड्यूसिंग एजेंट है, इसीलिए हम उसको यूज नहीं कर सकते। एच एन ओ थ्री जो कि हमारा इतना फेमस एसिड है, इसे हम क्यों नहीं यूज करते, क्योंकि एच एन ओ थ्री आप लोगों का one of the strong oxidising agent है। मतलब तुम सोचो आप क्या कर रहे हो, आपने के एम एन ओ फोर से भी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लिया, तो जो काम के एम एन ओ फोर को करना चाहिए वो काम कौन करेगा, आपका एच एन ओ थ्री करने लगेगा। इसीलिए हम लोग जब भी के एम एन ओ फोर का सोल्यूशन बनाते हैं तो उसकी जो एसिडिफिकेशन होती है वो एसिडिफिकेशन स्ट्रिक्टली हम लोग किससे करते हैं, आप लोगों के एच टू एस ओ फोर से करते हैं। ठीक है, रेडॉक्स टाइट्रेशन का मतलब सिंपली ये नहीं होता है आयोडो पढ़ लिया आयोडी पढ़ लिया। रेडॉक्स टाइट्रेशन में आप लोगों को बहुत सारी चीजें पढ़नी पड़ती हैं। उसमें जो एक बहुत ही कॉमन चीज होती है वो होता है के एम एन ओ फोर। आपको के एम एन ओ फोर बहुत सारी चीजों के साथ रिएक्ट होता हुआ दिखने को मिलेगा। पता चलेगा किसी दिन तुम के एम एन ओ फोर की रिएक्शन करवा रहे हो ऑक्सैलिक एसिड के साथ। ये वही एसिड है जो किसमें पाया जाता है, आपके टमाटर में। ठीक है, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, H two C two O four. या फिर मैं ऐसा कह सकती हूँ कि दो कार्बोक्सिलिक ग्रुप आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, इसको हम लोग क्या कहते हैं आप लोगों का एक रेडॉक्स टाइट्रेशन। ये रेडॉक्स टाइट्रेशन किसके बीच में है, के एम एन ओ फोर और ऑक्सैलिक एसिड के बीच में, जहां पे ऑक्सैलिक एसिड किसके जैसे बिहेव कर रहा है, एक रिड्यूसिंग एजेंट के जैसे, और ऑब्वियस है कि के एम एन ओ फोर किसके जैसे बिहेव कर रहा है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के बराबर। अच्छा, अब इसमें ना कुछ जीके फैक्ट्स हैं जो तुम्हें पता होने चाहिए। इन जीके फैक्ट्स का कोई भी वास्ता नहीं है, बट स्टिल तुम्हें पता होना चाहिए। इस रिएक्शन में यूजुअली हम जिस कैटलिस्ट का यूज करते हैं वो होता है एम एन टू प्लस। आपको कैटलिस्ट हर रिएक्शन का याद करना आवश्यक नहीं होता है, ठीक है, बट, uh, फिर भी, आ, नहीं, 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 एक मिनट, मैंने कुछ गलत बोल दिया। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, आप लोगों का जो क्या, क्या कहते हैं, कैटलिस्ट यूज करते हैं, बट कैटलिस्ट क्या यूज करते हैं वो ध्यान से सुनेंगे। तो एक्चुअली में इस पूरी रिएक्शन में आप लोगों का एम एन सेवन पॉजिटिव खुद को कन्वर्ट कर रहा है एम एन टू प्लस से, मतलब basically M N two plus इस क्वेश्चन का क्या है, प्रोडक्ट है, और प्रोडक्ट ही इस क्वेश्चन का एक्ट करता है एज अ कैटलिस्ट। मतलब स्टार्टिंग में जब ये रिएक्शन शुरू होती है तो इनिशियली इस रिएक्शन का जो रेट होता है, रेट ऑफ रिएक्शन जो होता है वो बहुत ही कम होता है, यानी कि स्लो होता है, ठीक है। बट जैसे जैसे रिएक्शन आपकी क्या करने लगती है, प्रोग्रेस करने लगती है, तो रिएक्शन के प्रोग्रेस करने से बोलो क्या हो जाता है, आपका जो रेट ऑफ रिएक्शन है फास्ट हो जाता है। क्यों? Due to production of M N two positive. ठीक, इसकी वजह से, क्योंकि एम एन टू पॉजिटिव का वहां पे क्या हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, इसकी वजह से आप लोगों की रिएक्शन की जो स्पीड है वो स्पीड क्या हो जाती है, आप लोगों की बढ़ जाती है, ठीक है। अच्छा, और जैसे ही आप लोगों का एंड पॉइंट आ जाता है, एंड पॉइंट का मतलब जहां पर आप ये कह सकते हो कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट एक दूसरे से कंप्लीटली क्या हो चुके हैं, आ, मतलब इक्विवेलेंस आप लगा रहे हो, तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपको कलर चेंज देखने को मिलता है। मतलब तुम्हारी आंखें कैसे पहचानेंगी कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन खत्म हो गई है? अगर टेंथ में स्कूल में टाइट्रेशन किया है तो पता होगा कि हम ऊपर से ब्यूरेट से जो बेस डालते हैं वो बेस जब नीचे आपके कंटेनर एसिड में गिरता है तो कोई कलर नहीं दिखता, क्योंकि एसिड और बेस न्यूट्रलाइज हो जाते हैं। बट एक ऐसा पॉइंट जरूर आता है जब ये न्यूट्रलाइजेशन पॉसिबल नहीं हो पाती, क्योंकि एसिड नीचे का खत्म हो चुका है। तो एसिड में पहले से क्या इंडिकेटर मौजूद होता है, फिनोप्थेलिन। फिर तुरंत वो बेस किसके साथ रिएक्ट करता है, एसिड के साथ नहीं कर सकता है तो अब बेस के साथ करने लगता है, और बेस के साथ जब रिएक्ट करता है तो पिंक कलर बनता है, और जैसे पिंक कलर बनता है हमारे दिमाग को पता चल जाता है कि अच्छा हाँ, यानी कि एसिड खत्म हो चुका है। तो वहां मुझे इंडिकेटर यूज करने की नीड क्यों पड़ रही थी, क्योंकि एसिड और बेस खुद कलरलेस थे, बट यहाँ पे के एम एन ओ फोर का खुद एक डार्क कलर होता है। तो जब आपका एंड पॉइंट आता है ना, तो आप ये देखते हो कि आपको हल्का जो आपका जो डार्क पिंक कलर था वो किस में कन्वर्ट हो चुका है, लाइट पिंक कलर में। ये किसके जैसे एक्ट कर रहा है, ये एक सेल्फ इंडिकेटर का काम करता है यहाँ पे के एम एन ओ फोर, ठीक है। इवन मैं ये भी कहूंगी कि क्योंकि यहाँ पे आपको एक्सटर्नली कैटलिस्ट डालने की कोई नीड नहीं पड़ती है, तो आप ये भी कह सकते हो कि ये रिएक्शन कैसी होती है आप लोगों की, ऑटो कैटालिसिस रिएक्शन है। What do you mean by the term auto catalysis reaction? एक ऐसी रिएक्शन जिनका प्रोडक्ट खुद एज अ कैटलिस्ट बिहेव करता है, ठीक है। बाकी जो सारे प्रवचन हैं वैलेंसी फैक्टर को लेकर, तो वो ऑलरेडी मैं तुमको बता चुकी हूँ, बट स्टिल मैं रिपीट कर देती हूँ कि जब जब हम के एम एन ओ फोर को एसिडिक मीडियम में यूज करते हैं तो के एम एन ओ फोर का जो वैलेंसी फैक्टर होता है वो कितना हो जाता है आप लोगों का, कितना हो जाता है, पांच।
क्यों हो जाता है पाँच? क्योंकि M N seven positive convert होता है एम एन टू पॉजिटिव में। सिमिलरली अभी यहाँ पे वैलेंसी फैक्टर किसका देखा जाएगा? आपके रिड्यूसिंग एजेंट का। रिड्यूसिंग एजेंट मतलब कौन? ऑक्सैलिक एसिड तो याद रखना ऑक्सैलिक एसिड हमेशा खुद को किसमें कन्वर्ट करता है? CO2 में। और ऑक्सैलिक एसिड का भी वैलेंसी फैक्टर कैसे निकालते हैं? ये भी चीजें तुमको सिखाई गई हैं। बशर्ते तुम्हें याद होना चाहिए और कुछ नहीं। तो यहाँ पे इसका वैलेंसी फैक्टर होता है टू। अगर भूल चुके हो कि वैलेंसी फैक्टर कैसे निकालते हैं तो पुरानी क्लासेस को जाकर देखो। तो यूजुअली आपको के एम एन ओ फोर किसके साथ रिएक्ट करते हुए दिखेगा? आप लोगों के किसके साथ? ऑक्सैलिक एसिड के साथ। और जब जब K M N O four oxalic acid के साथ रिएक्ट करेगा तो समझ जाना कि मीडियम आपको कैसा रखना है, एसिडिक रखना है। और अगर आपको मीडियम एसिडिक रखना है तो एसिडिक मीडियम रखने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका होता है के एम एन ओ फोर के साथ कि आपको H two S O four डालना है। तो मुझे बताओ कि के एम एन ओ फोर रिएक्शन के बाद किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एम एन टू पॉजिटिव में। तो ये मैंने लिख दिया एम एन टू पॉजिटिव। आपके पास जितना भी ऑक्सैलिक एसिड होता है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता है। और साथ ही साथ में ऑब्वियस है यहाँ पे वाटर भी बनेगा। मैं रिएक्शन को बैलेंस नहीं कर रही हूँ, बैलेंसिंग तुम कर लेना, तुम लोगों को ऑलरेडी मेथड सिखाई हुई है, ठीक है। बट ये आपकी रिएक्शन है। अब कई लोग इसको रट्टा मारने की कोशिश करते हैं K M N O four plus H two C two O four C O two बनेगा, ये बनेगा। ये सिंपल लॉजिक है। एसिडिक मीडियम है, प्लस सेवन को प्लस टू में कन्वर्ट करो, ऑक्सैलिक एसिड को सी ओ टू में कन्वर्ट करो। ऑक्सैलिक एसिड के बदले कल को मान लेते हैं एच टू एस होता तो सल्फर में कन्वर्ट करते। तो तुम्हें रिएक्शन नहीं रटनी है, तुम्हें बस इतना याद रखना है कि कौन सी वाली चीज बेसिकली किसमें कन्वर्ट होती है। तो अपने आप देखना सारे पॉइंट्स तुम लोगों को धीरे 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 क्या होने लगता है, याद होने लगता है। अब जरूरी नहीं है कि के एम एन ओ फोर की रिएक्शन ऑक्सैलिक एसिड के साथ की जाए, हो सकता है कल को आपके के एम एन ओ फोर की रिएक्शन को मैं किसके साथ करवा दूं, आपके एफ ई टू पॉजिटिव के साथ करवा दूं। ऑब्वियसली मीडियम तो एसिडिक रखना ही पड़ेगा। तो ऐसे में क्या हो जाएगा, जो भी के एम एन ओ फोर है उसके अंदर जो एम एन है उस एम एन की पावर कितनी थी, सेवन। तो जब भी हम के एम एन ओ फोर को एसिडिक मीडियम में यूज करेंगे उसकी पावर कितनी हो जाएगी, two positive. F E two plus किस में कन्वर्ट हो जाएगा, एफ ई थ्री पॉजिटिव में। और ऑब्वियस है कि यहाँ पे आप लोगों को एच टू ओ तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है, आपको हमेशा देखने को मिलेगा। अब बस इसमें मुझे तुम्हें एक पॉइंट यहाँ पे ये बताना है, ठीक है, वो ये बताना है कि जब भी आप के एम एन ओ फोर को यूज करो तो के एम एन ओ फोर एक सेल्फ इंडिकेटर है, ठीक है, उसका खुद का कलर डार्क पिंक होता है। लेकिन जब एंड पॉइंट की बारी आती है, एंड पॉइंट मतलब जब जहाँ पे सारा का सारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऑक्सीडाइज कर चुका है, जब जहाँ पे सारा का सारा रिड्यूसिंग एजेंट रिड्यूस कर चुका है, ठीक है, तो इन that case यही के एम एन ओ फोर एक सेल्फ ऑक्सीडा सॉरी सेल्फ इंडिकेटर के जैसे भी काम आप लोगों का करता है।
खत्म कहानी। ठीक है, बराबर। अच्छा, अब याद रखना ये जो एफ ई टू प्लस है, ये एफ ई टू प्लस मिलता कहाँ से? अब किसी की सोच होगी madam F E S O four ले लो, madam F E C L two ले लो, ऐसा नहीं होता यार। मैं जानती हूँ कि F E C L two के अंदर में भी एफ ई टू प्लस है, मैं जानती हूँ कि F E S O four के अंदर में भी एफ ई टू प्लस है, बट स्टिल यूजुअली जब भी हम के एम एन ओ फोर की रिएक्शन कराते हैं एफ ई टू प्लस के पास साथ, तो F E two plus market में तो नहीं घूमता है कि हेलो हेलो मैं एफ ई टू प्लस घूम रहा हूँ मुझे लेकर जाओ। ऑब्वियसली वो कोई ना कोई सॉल्ट के फॉर्म में रहता है। If I am talking about copper two plus, तो कॉपर टू प्लस कभी मार्केट में नहीं मिलेगा, तुम्हें क्या मिलेगा उसके बदले में? Copper sulphate. So copper sulphate ultimately dissociates and will form C U two plus. But F E two plus हमें कहाँ से मिलता है? तो एफ ई टू प्लस को प्रैक्टिकली अगर हम लोगों को ये चीज यूज करनी है तो हम लोग यूज करते हैं एफ ए एस। मैं इससे पहले भी एफ ए एस क्या होता है ये बता चुकी हूँ, बट एक बार फिर से बता देती हूँ अगर तुम्हारा छोटा सा दिमाग भूल गया होगा। वो होता है ferrous ammonium sulphate. Ferrous ammonium sulphate को आप प्रयोग में लाते हो। ये फेरस अमोनियम सल्फेट क्या होता है? ये होता है इसका formula F E S O four. अगर मैं कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री के टर्म से बात करूं तो ये आप लोगों का क्या है, एक डबल सॉल्ट है। ठीक है, ये आप लोगों का क्या है, एक डबल सॉल्ट है। ये एफ ए एस आपको F E two plus provide करने का काम करता है। बट जरूरी नहीं है कि हम लोग सिर्फ इसी पे डिपेंड करते हैं, हम लोगों के पास एक दूसरा ऑप्शन भी होता है। वो दूसरा ऑप्शन होता है फेरस ऑक्सलेट। हम किसका इस्तेमाल कर लें? फेरस ऑक्सलेट का इस्तेमाल कर लें। फेरस ऑक्सलेट के अंदर में भी आपको क्या मिलता है? एफ ई टू पॉजिटिव मिलता है, याद रखना। ठीक है, फेरस ऑक्सलेट के अंदर में भी आपको क्या मिलता है? आपको एफ ई टू प्लस मिलता है। तो इस तरीके से तुम क्या करते हो, आप लोगों का के एम एन ओ फोर के अंदर इन दो लोगों का इस्तेमाल करते हो। ठीक है, अच्छा, क्या ये बात समझ में आ रही है? आगे हम और बातचीत भी करेंगे, बट फिलहाल कभी इतनी बात तो दिमाग में घुस गई ना, ये घुसना बहुत ही ज़रूरी था। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि के एम एन ओ फोर आप K two C R two O seven को भी यूज़ कर सकते हो, but K two C R two O seven आप लोगों का सिर्फ और सिर्फ एक ही मीडियम में काम करता है, और वो होता है आप लोगों का एसिडिक मीडियम। एसिडिक मीडियम के अलावा K two C R two O seven कभी भी काम नहीं करता। और K two C R two O seven की खुद की ऑक्सीडेशन पावर होती है C R six plus, but जब मैं इसको एसिडिक मीडियम में ट्रीट करती हूँ तो ये कन्वर्ट हो जाता है सी आर थ्री पॉजिटिव में। ठीक है, और इसके लिए जो इसका वैलेंसी फैक्टर निकल कर आता है वो आता है छः। अब भाई अगर किसी को ये नहीं पता है कि वैलेंसी फैक्टर मैडम अपने छः कैसे निकाला है, क्योंकि कई स्टूडेंट्स के दिमाग के अंदर ये मिथ होता है कि valency factor is a just a change in oxidation state. अरे यार, वो just a change in oxidation state per atom होता है, लेकिन तुम्हारे पास क्वेश्चन में कितने एटम है ये भी तो तुम्हें देखना पड़ेगा।
तो ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं, वैलेंसी फैक्टर कैसे निकालते हैं, ये ऑलरेडी बताया है। तो इसीलिए ये सारी चीजें तुम लोगों को पता होनी चाहिए, ठीक है। कभी भी हम लोग K two C R two seven को न्यूट्रल और अल्कलीन मीडियम में यूज नहीं करते, कभी नहीं करते। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रही हूँ, इससे कल को एक असर्शन रीजनिंग या हो सकता है चूज द इनकरेक्ट आंसर यहाँ से आप लोगों का फ्रेम होकर आ सकता है। वो इस प्रकार से है कि what will happen कि अगर मैंने K two C R two O seven को आप लोगों के अल्कलीन मीडियम में यूज किया, अगर मैं अल्कलीन मीडियम में K two C R two O seven को यूज करती हूँ तो आप लोगों का K two C R two O seven जो ऑरेंज कलर कंपाउंड होता है ये खुद को येलो कलर कंपाउंड में कन्वर्ट कर लेगा, that will be C R O four two negative, ठीक है। किसमें कन्वर्ट कर लेगा, येलो कलर के कंपाउंड में। तो बेसिकली ये जो है वैसे आप, आपकी ये काफ़ी रिवर्सिबल रिएक्शन होती है, इसको हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। ये तुम्हें याद होना चाहिए। और इसके अलावा अब एक जो नेक्स्ट पॉइंट है वो तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि हम लोग ज़्यादातर आयोडो और आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस यूज़ करते हैं, ठीक है। बट जब भी तुम आयोडो या आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस का इस्तेमाल करो तो तुमको ये याद होना चाहिए कि कौन सी वाली स्पीशीज किस में कन्वर्ट होने वाली है, ठीक है, कौन सी वाली स्पीशीज किसमें कन्वर्ट होने वाली है, ये तुमको याद होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे अगर मैं हेडिंग डाल देती हूँ कि फॉर आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस, तो आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस को लेकर तुम्हारा क्या ख्याल है, तुम्हें ये सारी बातें पता होनी चाहिए कि अगर आप S two O three two negative use करोगे और उसके साथ आई टू डालोगे तो आई टू तो डेफिनेटली I negative में कन्वर्ट होगा, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन S two O three two negative S four O six two negative में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर तुम सल्फाइट आयन यूज करते हो तो सल्फाइट आयन जब ऑक्सीडाइज होता है तो याद रखना सल्फाइट आयन ऑक्सीडाइज होके सल्फेट में कन्वर्ट होता है। इवन दो अगर के एम एन ओ फोर भी यूज करते ना तो भी यही होता, ठीक है। अगर तुम्हारे पास A S O three three negative का आयन है और अगर तुम इसको के एम एन ओ फोर वाले ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ यूज करो या फिर तुम इसे आई टू वाले ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ यूज करो, ये कन्वर्ट होता है आपके ए एस ओ फोर आपके three negative sorry two negative में, ठीक है। अगर तुम एच टू एस यूज करते हो, चाहे के एम एन ओ फोर हो या चाहे आई टू हो, कन्वर्ट हो जाता है वो सल्फर में, ऑक्सीडाइज हो गए ना। एस एन टू प्लस भी किसमें कन्वर्ट हो जाता है आप लोगों के एस एन फोर पॉजिटिव में। अगर आप हाइड्राजीन यूज कर रहे हो एन टू एच फोर, तो ये हाइड्राजीन आप लोगों की कन्वर्ट हो जाती है किसमें, नाइट्रोजन गैस में। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये लोगों को याद नहीं रहता है, बाकी तो याद रहने वाली चीजें हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशंस में तो यार बात ही अलग है, वहाँ तो आप जो भी आई निगेटिव यूज करते हो वो आई निगेटिव खुद को पहले किसमें कन्वर्ट करता है, आई टू में, और फिर जो आई टू बनता है उसके साथ हम लोग इनमें से कुछ भी यूज कर सकते हो। तो जो भी आप यूज करोगे उसके अकॉर्डिंग आपको चीजें लिखते आनी चाहिए, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस मैं करके दिखा रही हूँ ताकि तुम लोगों की कंसेप्चुअल, अ, क्या कहते हैं होल्ड बने आयोडो और आयोडीमेट्रिक टाइट्रेशंस के ऊपर। उसके बाद हम लोगों का फिर जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा that would be back titrations. Trust me, back titrations दुनिया की सबसे आसान चीज़ है। हाँ, सिर्फ तुम्हें एक ही जगह थोड़ी सी तकलीफ महसूस हो सकती है, that would be double titrations, ठीक है। बट हमारे सिलेबस में डबल टाइट्रेशंस उतना ज़्यादा पूछा नहीं जाता है। बैक टाइट्रेशंस के साथ ही हम लोग यूजुअली, अ, काम करते हैं और उसमें भी हम लोग कुछ कुछ टाइट्रेशंस देखेंगे जिसमें हम लोग, अ, एस मतलब, अ, सोडियम कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट का इस्तेमाल करेंगे, बट वो बात का काम है। आज का टारगेट आयोडो और आयोडीमेट्रिक है और साथ ही साथ में इसके बाद का टारगेट हमारा बैक टाइट्रेशंस रहेगा। तो देखो, आप लोगों के पास मान लेते हैं क्वेश्चन दिया हुआ है, K M N O four solution है। इस K M N O four solution को is to be standardised. आप इसको क्या कर रहे हो, स्टैंडर्डाइज कर रहे हो। याद करना कि के एम एन ओ फोर की स्टैंडर्डाइजेशन बहुत ही आवश्यक होती है। किसके अगेंस्ट आप स्टैंडर्डाइज कर रहे हो ये आपको पता होना चाहिए, A S two O three, ठीक है। अच्छा, ये A S two O three आपको zero point one zero nine seven gram का आपको ये सैंपल दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा, अब जब आप स्टैंडर्डाइजेशन कर रहे हो तो आपको क्या लग रहा है, twenty six point one zero M L का आपको के एम एन ओ फोर का सोल्यूशन यूज में आ गया। किस काम के लिए, फॉर टाइट्रेशन। टाइट्रेशन करने के लिए आपने इतना के एम एन ओ फोर आपने यूज कर लिया। तो आपको ये बताना है कि जो के एम एन ओ फोर आपके पास है, इस के एम एन ओ फोर की मोलैरिटी एंड इसकी साथ ही साथ आपको और क्या बतानी है, नॉर्मेलिटी भी ढूंढकर बतानी है। ये क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में सबसे पहले ये डिटेक्ट करोगे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है और सबसे पहले ये डिटेक्ट करोगे रिड्यूसिंग एजेंट कौन है। तो समझ में आ रहा है, दुनिया में इतने बड़े वाले मतलब गधे तो नहीं हो तुम कि एम एन ओ फोर दुनिया का बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो के एम एन ओ फोर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रहेगा, ऑब्वियस है, और जिसके भी अगेंस्ट तुम उसको टाइट्रेट कर रहे हो A S two O three, वो ऑब्वियस है आप लोगों का एक रिड्यूसिंग एजेंट रहेगा, ठीक है। ओके डन। अब इसमें हम लोग क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे कितने ग्राम का आपको A S two O three दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है वेट, इसका दिया हुआ है zero point one zero nine seven gram. अच्छा, A S two O three के साथ हम उसको टाइट्रेट कर रहे हैं। अच्छा, मीडियम आपको नहीं दिया, तो अगर मान लेते हैं क्वेश्चन में आपको मीडियम नहीं दिया जाए तो आप ये मानकर चलोगे कि आपको जो मीडियम दिया गया है that medium is acidic. और ये भी मान के चलना है कि आपको ज़्यादातर टाइम रेडॉक्स टाइट्रेशंस के इसमें रिएक्शंस ही दी होंगी, रिएक्शंस आपको ही लिखनी है। यानी कि अगर मैं इसकी रिएक्शन लिखने जाऊं तो रिएक्शन कैसी हो जाएगी कि जो भी के एम एन ओ फोर था उसको एसिडिक मीडियम चाहिए, यानी कि H positive चाहिए, ठीक है। और वो H positive आएगा कहाँ से? H two S O four से। वो तुमको पता है, लिखना ना लिखना वो तुम्हारी चॉइस है। तुम चाहो तो पूरा का पूरा H two S O four का नाम भी लिख सकते थे। अच्छा, इसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं A S two O three के साथ। अब ये पूरी दुनिया जानती है कि K M N O four acidic medium में खुद को कन्वर्ट कर लेता है एम एन टू पॉजिटिव में, और एच टू ओ तो डेफिनेटली बनेगा जो कि मेरे किसी काम का नहीं है। लेकिन A S two O three के साथ क्या होगा, तो जो A S two O three है ना, ये खुद को कन्वर्ट कर लेता है ए एस की पावर फाइव प्लस में। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है कि वो किसमें कन्वर्ट कर लेता है, ए एस की पावर फाइव प्लस में, ठीक है। और इवन मैं तुम्हें एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताती हूँ, वो अच्छा वो इंटरेस्टिंग फैक्ट बाद में बता देंगे अभी, बट स्टिल ये हमारी रिएक्शन है। सबसे पहला पॉइंट, आपको वैलेंसी फैक्टर पता होना चाहिए। तो यहाँ से यहाँ तक जाते वक्त तो वैलेंसी फैक्टर किसी गधे को भी पता होगा कि वैलेंसी फैक्टर बराबर बोलो कितना, पाँच। इसमें तो तकलीफ नहीं होनी चाहिए। अब बात आती है यहाँ से यहाँ आते वक्त वैलेंसी फैक्टर आप लोगों का होता है कितना, ये। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट निकाली, तो ऑक्सीडेशन स्टेट बोलो कितनी आई, यहाँ पे आ गई आपकी तीन। यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट बोलो कितनी है आपकी पाँच। यहाँ से यहाँ आते वक्त अगर कोई तुमसे पूछेगा चेंज कितने का हुआ, तो चेंज हुआ दो का। बट ये बक मत देना कि मैडम वैलेंसी फैक्टर दो होगा। अगर तुम ये बोल रहे हो तो इसका मतलब तुम्हें पुरानी क्लास का कुछ नहीं आता है, ठीक है। इसका वैलेंसी फैक्टर कितना होगा, चार, क्योंकि दो दो आर्सेनिक है वहां पर। तो मुझे वैलेंसी फैक्टर पता चल गया। अब बस खत्म कहानी, लॉ ऑफ इक्विवेलेंस लगा दो। क्या होगा, जितने भी ग्राम इक्विवेलेंट्स, अच्छा ग्राम ले कि मिलीग्राम ले, एमएल में क्योंकि क्वेश्चन दिया हुआ है तो यहाँ पे उसको लिखना चाहिए मिली इक्विवेलेंट्स। किसके मिली इक्विवेलेंट्स आप लोगों के K M N O four के किसके बराबर है आपके मिली इक्विवेलेंट्स, किसके A S two O three के। मिली इक्विवेलेंट्स या इक्विवेलेंट्स को निकालने का तरीका क्या होता है, normality multiply by what, volume, ठीक है, सिंपल तरीका, normality multiply by volume. Normality किसकी, के एम एन ओ फोर की, मल्टीप्लाई बाय वॉल्यूम किसका, के एम एन ओ फोर का, इक्वल टू यहाँ पे भी नॉर्मेलिटी किसकी, A S two O three की, इनटू वॉल्यूम भी किसका, A S two O three का। क्या मुझे A S two O three की नॉर्मेलिटी पता है? कतई नहीं, बिल्कुल नहीं पता। हम लोग मोलैरिटी के टर्म्स में चलो काम कर लेते हैं। तो मोलैरिटी, नॉर्मेलिटी से मोलैरिटी कैसे लिखा जाता है, valency factor A S two O three का Multiply by molarity A S two O three की multiply by volume A S two O three का। अगली बार मैं इतने डिटेल में मैं नहीं लिखूँगी, ठीक है? मैं कोई बोर्ड्स का पेपर सॉल्व नहीं कर रही हूँ यार कि इतने डिटेल में मेरे से लिखवा रहे हो तुम लोग, ठीक है? अब मैं अगली बार से क्वेश्चन में पूरा ट्राई करूँगी कि डायरेक्ट नॉर्मेलिटी को मोलैरिटी इंटू वैलेंसी फैक्टर की वैल्यूज के टर्म्स में वहाँ पे मैं पुट करूँ, ठीक है? इतनी तुम्हारे अंदर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए अगर तुम इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो। अगर इतना नहीं सोच सकते डायरेक्ट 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 तो भूल जाओ फिर। बताओ के एम एन ओ फोर का वैलेंसी फैक्टर कितना आएगा? पाँच मल्टीप्लाई बाय के एम एन ओ फोर की मोलैरिटी दी है क्या? चेक करो एक बार, नहीं दी है तो कम से कम ऐसी कोई इंफॉर्मेशन जरूर दी हुई होनी चाहिए जिससे मैं मोलैरिटी निकाल सकूँ। तो नहीं यार, कुछ तो मोलैरिटी भी नहीं दी है, बल्कि वो तो पूछ रहा है, ठीक है। ये तो वैसे भी मुझे ढूंढना है, तो molarity of K M N O four तो वैसे भी मुझे ढूंढना है। हाँ, वॉल्यूम मुझको ज़रूर दिया हुआ है, तो वॉल्यूम आपको कितना दिया हुआ है? Twenty six point one zero M L. उसको लीटर में कन्वर्ट करने की कोशिश मत करना, क्योंकि मैं क्वेश्चन में ऑलरेडी मिली लेके क्वेश्चन को सॉल्व कर रही हूँ, ठीक है। अदरवाइज मैं कर सकती थी कन्वर्ट, बाकी तुम्हारी मर्जी। वैलेंसी फैक्टर यहाँ कितना आ जाएगा आपका? चार। अच्छा, मोलैरिटी कैसे निकालेंगे? मोलैरिटी क्या होती है? मास डिवाइडेड बाय वो आपका, सॉरी, मोल्स डिवाइडेड बाय आपके वॉल्यूम। तो मोल्स के लिए मास पता होना चाहिए, मास तो दिया है zero point one zero nine seven. A S two O three का मॉलिक्यूलर मास, क्वेश्चन में कुछ ना कुछ डेटा दिया होगा मॉलिक्यूलर मास के लिए, अदरवाइज आपको आर्सेनिक का मॉलिक्यूलर मास मतलब एटॉमिक मास याद हो ऐसा तो थोड़ा कम चांसेस है। यहाँ पे मेरे को पता है तो मैं लिख देती हूँ वन नाइन्टी एट। क्या मुझे आपका मोलैरिटी के लिए हमें क्या चाहिए होता है बताओ? मोलैरिटी के लिए हमें वॉल्यूम चाहिए होता है, वो भी लीटर में। क्या मुझे वॉल्यूम पता है? नहीं पता। तो नहीं पता है यार, तो उसको वन लीटर अज्यूम करो, तो ये हो गया वन लीटर। और बाजू में मुझे क्या लेना है? वही A S two O three का वॉल्यूम लेना है। बट यहाँ पे मैं जो A S two O three का वॉल्यूम लूँगी that would be in millilitre, क्योंकि यहाँ वाला वॉल्यूम देखो मिलीलीटर में है। लोगों से ये गलती होती है, वो लोग क्या करते हैं, यहाँ अगर वॉल्यूम पुट कर देते हैं तो वहाँ ऊपर पुट नहीं करते, और अगर ऊपर पुट करते हैं तो वहाँ पे भी वन लीटर पुट कर देते हैं। ये बेवकूफ़ी मत करना, ठीक है। चलो अब बस सिंपल सी कैलकुलेशंस वाला पार्ट है और तो कुछ भी नहीं है, जो कि मैं तुम्हारे ऊपर छोड़ रही हूँ वो तुमको कर लेने की है। क्या हो जाएगा, four multiply by zero point one zero nine seven upon में one ninety eight multiply by five multiply by twenty six point one zero और यहाँ ऊपर मल्टीप्लाई बाय आपका थाउजेंड। जो भी आंसर आएगा that would be the molarity of K M N O four, ठीक है। वो क्या कहलाएगी, के एम एन ओ फोर की मोलैरिटी। अब अगर तुम्हें नॉर्मेलिटी, अरे यार ये क्या हो गया, दो मिनट। हाँ अब अगर मान लेते हैं तुम्हें नॉर्मेलिटी निकालनी है के एम एन ओ फोर की तो वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ऊपर की स्टेप से जो भी मोलैरिटी निकल के आएगी उसको आपको बस वैलेंसी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना है, जो कि तुम्हें बहुत अच्छे से पता है कि के एम एन ओ फोर का वैलेंसी फैक्टर कितना होता है, पाँच। तो यहाँ से तुम्हारा आंसर निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चंस बहुत ही आसान, सिंपल, सोबर से रहेंगे। आपको सिर्फ और सिर्फ इतना सा आइडेंटिफाई करना है कि कौन आप लोगों का ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और कौन आप लोगों का रिड्यूसिंग एजेंट है। ठीक है, ये इतना सा आइडेंटिफिकेशन करना है। इतना सा अगर तुमने आइडेंटिफिकेशन कर लिया तो खत्म कहानी। इससे रिलेटेड जो थोड़े कठिन सवाल हैं वो भी मैं लूंगी। ठीक है, आखिरी में टाइट्रेशंस के कुछ धांसू टाइप के सवाल, लेकिन राइट now अभी मैं टाइट्रेशंस के सिर्फ और सिर्फ बेसिक प्रॉब्लम्स बता रही हूँ। ठीक है, जिसमें तुम्हें एटलीस्ट ये आइडिया हो जाए कि अच्छा इस सवाल को ऐसे करते हैं। अदरवाइज टाइट्रेशन के अच्छे सवाल, एडवांस सवाल, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में लेंगे। ठीक है, जब सारे टाइट्रेशंस खत्म हो जाएंगी, इसके बाद ही एक और वीडियो आएगा, वो बैक टाइट्रेशंस का रहेगा, क्योंकि छोटा सा ही वीडियो है, हार्डली दस मिनट का है, तो दस मान लेते हैं बीस मिनट का होगा। फिर एक कल वीडियो आएगा डबल टाइट्रेशंस, वो थोड़ा लंबा जाएगा, और उसके साथ ही मैं कोशिश करूंगी कि ये न्यूमेरिकल्स जो मैं बोल रही हूँ ना एडवांस लेवल के, वो उसके नेक्स्ट वीडियो में लेके कल टाइट्रेशंस को ओवर कर दिया जाए। ठीक है, फिर हमारे इस चैप्टर में सिर्फ एक ही चीज़ रहेगी, वो भी एक चीज़ इस चैप्टर की नहीं है, पुराने चैप्टर की है, इंडिकेटर। इंडिकेटर्स के बारे में हम लोग पढ़ लेंगे। फिर मुझे इस चैप्टर में तुम्हें वो भी पढ़ाना है volume strength of H two O two. उसके अलावा फिर कुछ बेसिक चीज़ें बतानी थी रेडॉक्स से रिलेटेड। तो कोशिश यही है कि संडे तक ये चैप्टर हमें ओवर करना है। अब आ जाओ इस सवाल में, देखो मैं डायरेक्ट डायरेक्ट करूंगी, ठीक है, तुम लोगों को अपना दिमागी जो रहती है क्षमता उसको इंक्रीज करने की नीड है। F E S O four का सोल्यूशन है, इसको टाइट्रेट किया जा रहा है एसिडिफाइड के एम एन ओ फोर के साथ। मतलब ऑब्वियस है कि ये आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है एंड ये ऑब्वियस है आपका रिड्यूसिंग एजेंट है। अब तुम में से कई लोगों को तकलीफ होने लगेगी, मैडम आपने तो बोला था कि एफ ए एस यूज करते हैं या तो फेरस ऑक्सलेट यूज करते हैं, आप तो F E S O four use कर रहे हो। यार पेपर में काम कर रहे हैं, तुम्हें जो यूज करना है करो, मेरा क्या जा रहा है। ठीक है, सिंपल लॉ ऑफ इक्विवेलेंस लगा देंगे। बोलो क्या होगा लॉ ऑफ इक्विवेलेंस? आपके जो भी वैलेंसी फैक्टर है किसका, F E S O four का, मल्टीप्लाई बाय जो भी मोलैरिटी है किसकी, F E S O four की, मल्टीप्लाई बाय जो भी वॉल्यूम है किसका, F E S O four का, इक्वल टू यही पूरा का पूरा प्रवचन, बट किसके लिए, आपके ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के लिए। मैं पूरा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का नाम नहीं लिख रही हूँ, सिर्फ ओ ए ओ ए ओ ए लिख देते हैं।
अभी इतना तो अक्कल है ना कि F E S O four के अंदर में जो एफ ई है वो प्लस टू में है, अगर आप उसको ऑक्सीडाइज करोगे तो प्लस थ्री में हो जाएगा। तो चेंज उसका वैलेंसी फैक्टर क्या हुआ? चलो किनको अगर समझ में नहीं आ रहा है उनके लिए मैं लिख दूं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में एफ ई कन्वर्ट होने वाला है, मतलब F E two plus convert होने वाला है एफ ई थ्री प्लस में, और एम एन की पावर सेवन प्लस कन्वर्ट होने वाला है एम एन की पावर कितने में, टू प्लस में। ठीक है, तो इस हिसाब से वैलेंसी फैक्टर हुआ one. F E S O four की कुछ पता है क्या? नहीं, बल्कि एस सी एफ ई उसकी तो मोलैरिटी हमें फाइंड करनी है, ये तो वैसे भी तुम्हारा टू फाइंड है। वॉल्यूम पता है क्या F E S O four का? हाँ, ट्वेंटी एम एल दिया हुआ है। इसको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का वैलेंसी फैक्टर पाँच, उसकी मोलैरिटी दी हुई है क्या? हाँ दी हुई है, कितनी? जीरो पॉइंट जीरो टू, तो ये जीरो पॉइंट जीरो टू। उसका वॉल्यूम दिया हुआ है क्या? हाँ, तो ट्वेंटी फोर पॉइंट थ्री दिया, तो ये हो गया twenty four point three. Done, very good. अब कुछ नहीं, अब तो सिर्फ कैलकुलेशंस हैं, तो यहां से आंसर क्या आ जाएगा? जो भी मोलैरिटी निकल के आएगी F E S O four की, that would be what आपका two into twelve two forty three into ten की पावर माइनस थ्री अपॉन में फोर। बस कैलकुलेशंस कर लेना, यहां से तुम्हें molarity F E S O four की मिल जाएगी। धन्य, खत्म सवाल। ठीक है, ये इस तरीके से करना था, बराबर, तो हो जाएगा बिल्कुल। तो इसमें कुछ भी ऐसा कठिन है क्या? नहीं, ये सिंपल टाइप के सवाल, ये यूजुअली आपको इस टाइप के सवाल मेंस वगैरह में देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि अरे कितना कठिन है तो टाइट्रेशंस हैं, क्योंकि यूजुअली स्टूडेंट टाइट्रेशन स्किप कर देते हैं, बट रहता वो आसान सा ही है। ठीक है, लेकिन एडवांस लेवल के सवाल में इस वीडियो में मैं बिल्कुल नहीं ले रही हूँ, मैं बता दूँ, वो नेक्स्ट वीडियो में रहेगा अलग से, ताकि अगर किसी को स्किप करना है वो पार्ट तो वो इंसान स्किप भी कर सकता है। अच्छा, अब देखो इस क्वेश्चन में ये थोड़ा ठीक ठीक सवाल है। आपके पास 1.51 ग्राम का आयरन था, आयरन वायर मतलब एफ ई है, इसको आप डिसॉल्व कर रहे हो H two S O four में, और डिसॉल्व करने के बाद आप टू फिफ्टी एम एल तक का सोल्यूशन बना रहे हो। तो बेसिकली हो ये रहा है कि आपके पास जो एफ ई है उसको dilute H two S O four में डाला गया, तो तुमको तो पता है कि एफ ई और आपके dilute H two S O four react करके बना लेंगे F E S O four plus hydrogen gas evolve होगी। टेंथ क्लास की बेसिक एसिड बेस केमिस्ट्री या फिर मेटल्स एंड नॉन मेटल्स की रिएक्शंस, वो मैं बता रही हूँ, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ठीक है। अच्छा, जो एफ ई आपने इनिशियली लिया था वो 1.51 ग्राम लिया था। अगर कोई तुमसे पूछे क्या तुम एफ ई के मोल्स निकाल सकते हो क्या, तो डेफिनेटली निकाल सकते हैं, हमें एफ ई का मास पता है, बट कोई जरूरत नहीं है, पहले क्वेश्चन को आगे पढ़ लेते हैं। ये जो F E S O four का सोल्यूशन बना, ये F E S O four के सोल्यूशन के अंदर में एफ ई कितने ग्राम होगा? ऑब्वियसली इस F E S O four के सोल्यूशन के अंदर में भी F E one point five one gram ही होगा।
है ना। लेकिन यहाँ पे इस F E S O four solution का जो वॉल्यूम आपको दिया गया है वो कितना है, 250। यानी कि कंडीशन कैसी है, ये आपका कंटेनर है, 250 एम एल इसका वॉल्यूम है, इसके अंदर में क्या भरा हुआ है, इसके अंदर में F E S O four का सोल्यूशन भरा हुआ है, ठीक है। अच्छा, अब आपने क्या किया, थोड़ा सा F E S O four solution इसके अंदर से निकाला, मतलब 250 एम एल पूरा का पूरा यूज नहीं किया। तुम्हारे घर में अगर लेट से सुबह आधा लीटर दूध आता है तो क्या तुम सुबह की जब चाय बनाते हो या कॉफ़ी बनाते हो तो क्या आधा लीटर दूध तभी के तभी इस्तेमाल कर लेते हो क्या? उसका थोड़ा सा वॉल्यूम ही यूज करते हो ना। तो सिमिलरली मैंने F E S O four का ढाई सौ एम एल का सोल्यूशन बना के जरूर रख लिया है, बट मैं उसमें से यूज सिर्फ और सिर्फ कितने एम एल का कर रहे हैं हम लोग, 25 एम एल पोर्शन ही हम लोग उसका क्या कर रहे हैं, सिर्फ इस सोल्यूशन का हम लोग क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं, या फिर हम लोग क्या कर रहे हैं, टाइट्रेट कर रहे हैं, ठीक है। सिर्फ 25 एम एल, उससे ज्यादा बिल्कुल भी हम नहीं कर रहे। अच्छा, किसके साथ टाइट्रेट कर रहे हैं, पोटेशियम परमैंगनेट सोल्यूशन के साथ, ठीक है। यानी कि होगा कैसा, होगा कैसा कि आप लोगों के पास अब now situation कैसी है, एक कंटेनर के अंदर में 25 एम एल का F E S O four solution है और इसकी टाइट्रेशन की जा रही है वर्सेस किसके साथ, के एम एन ओ फोर के सोल्यूशन के साथ, और वो के एम एन ओ फोर का सोल्यूशन का वॉल्यूम आपको कितना दिया हुआ है, twenty five point four five M L, ठीक है। यानी कि इसका वॉल्यूम कितना दिया है, twenty five point four five M L, और इस के एम एन ओ फोर का तुम्हें कंसंट्रेशन भी दिया है कितना, 0.02। अब ढूंढने को क्या बोल रहा है वो तुम्हें कि बताओ वायर के अंदर में एफ ई का कितना परसेंटेज रहा होगा। चलो वो सब टेंशन हमारी बात की कि वायर के अंदर कितना रहा होगा। कई लोगों का जवाब तो इसमें यह आ रहा होगा मैडम एफ ई की वायर है तो ऑब्वियसली एफ ई का परसेंटेज तो 100 ही रहा होगा ना। वो सब भूल जाओ अभी, कितना परसेंट क्या परसेंट, कुछ इंप्योरिटी भी तो हो सकती है भैया, एफ ई वायर प्योर होगी ऐसा जरूरी है क्या? तो कितने परसेंटेज वो प्योर है बेसिकली हमें ये निकालना है, ठीक है। अच्छा, तो क्या करेंगे हम लोग, टाइट्रेट करेंगे। टाइट्रेट करने से फायदा क्या होगा, मुझे जब मैं इसको और इसको टाइट्रेट करूंगी, जब मैं इन दोनों के बीच में टाइट्रेशन अप्लाई करूंगी तो मुझको ये पता चल जाएगा कि F E S O four की कंसंट्रेशन क्या है, यानी कि F E S O four की नॉर्मेलिटी या मोलैरिटी मेरे पास क्या है। तो इन दोनों के बीच में आप अप्लाई करो लॉ ऑफ इक्विवेलेंस, ठीक है, एल ओ ई अप्लाई करो, बोलो क्या हो जाएगा, valency factor F E S O four का 1। जिन्हें नहीं समझ में आया 1 कैसे आया, ऊपर वाला इलस्ट्रेशन देख लो, मल्टीप्लाई बाय उनकी कंसंट्रेशन, वो तो मुझको निकालनी है, molarity F E S O four की, मल्टीप्लाई बाय उसका वॉल्यूम 25 एम एल इक्वल टू बाजू वाले के मोलैरिटी, वैलेंसी फैक्टर 5 को कैसे 5, क्वेश्चन में कहीं पे भी एसिडिफाइड लिखा है क्या, नहीं, अभी नहीं भी लिखा है तो भी मान के चलने का कि आपको एसिडिफाइड ही के दिया गया अनलेस एंड अनटिल न्यूट्रल या अल्केलिन बोला ना जाए। ठीक है? मल्टीप्लाई बाय उसकी मोलैरिटी 0.02 मल्टीप्लाई बाय उसका वॉल्यूम 25.45 कैलकुलेशंस करनी पड़ेगी, क्योंकि मुझे तुमको सिखाना है कि किस तरीके से परसेंटेज निकाल रहे हैं हम लोग। तो यहाँ से molarity F E S O four की कितनी आ जाएगी? ये फाइव वन सा, ये फाइव फाइव सा, और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू को तुम मल्टीप्लाई कर रहे हो ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर फाइव से मतलब टू फाइव फोर फाइव का डबल करना है तो पच्चीस का डबल हो गया पचास और फोर्टी फाइव का डबल हो गया आप लोगों का नब्बे। ठीक है? तो twenty five point four five multiply by two यानी कि छब पचास नब्बे तो fifty point nine into ten की पावर माइनस टू अपॉन में फाइव। कैलकुलेशंस कर लेंगे तो वन ज़ीरो वन ये आ जाएगा आप लोगों के पास, और उसके बाद साथ ही साथ में एट और टेन की पावर माइनस टू। थोड़ी और पॉइंट्स में अगर कैलकुलेशन करने का शौक आ रहा है तो F E S O four की जो मोलैरिटी है, जिसको हम लोग यूज कर रहे हैं क्या करने के लिए, टाइट्रेट करने के लिए, वो इतना molar F E S O four है। ठीक है, इतना molar F E S O four है, यानी कि जिस F E S O four को तुम यूज कर रहे हो कि जा भाई F E S O four मैं तुझे यूज कर रहा हूँ के एम एन ओ फोर के साथ टाइट्रेशन करने के लिए, वो F E S O four इतनी मोलैरिटी का है। ठीक है, वो F E S O four कितनी मोलैरिटी का है, इतनी। अब इसके आगे हम लोग क्या करें, कभी भी मोलैरिटी में तो काम करना ही मत, हमेशा काम करना कि F E S O four यानी कि basically I am talking about F E two plus, F E two plus की मोलैरिटी कितनी है, इस पे तो बातचीत करना ही मत। हमेशा ऑलवेज ऑलवेज जब भी हम लोग रेडॉक्स में काम कर रहे हो, always do calculations in terms of, आप लोगों के किसके टर्म्स में आपको बातचीत करनी है, in terms of gram equivalents. मतलब अगर तुम्हारे पास मोलैरिटी निकल कर आ भी गई है तो भी तुम ग्राम इक्विवेलेंट्स के टर्म्स में ही बात करो। ठीक है, तो भी तुम्हें ग्राम इक्विवेलेंट्स के टर्म्स में ही बातचीत करनी है। ठीक है, तो अगर कोई मुझसे पूछेगा कि मेरे पास एफ ई टू प्लस के ग्राम इक्विवेलेंट्स कितने हैं, ठीक है, एफ ई टू प्लस के ग्राम इक्विवेलेंट्स कितने हैं, तो ऐसे में बोलो gram equivalents F E two plus के कितने आएँगे, यही तो है, ये देखो ना, यही तो है एफ ई टू प्लस के ग्राम इक्विवेलेंट्स। अगर मैं कैंसिलेशन नहीं करूं तो, बट सिंस अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है तो उनके लिए gram equivalents of F E two plus equal to gram equivalents of K M N O four, बराबर के एम एन ओ फोर के ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे, फाइव मल्टीप्लाई बाय उसका वॉल्यूम 25.45, उसकी मोलैरिटी 0.02।
डन, समझ में आया? ठीक है, ठीक है, समझ में आ रहा है कैसे किया जा रहा है? हाँ, अब यहाँ से तुम पूरी मल्टीप्लिकेशन कर लो, तुम्हारे पास यहाँ से एफ ई टू प्लस के जो ग्राम इक्विवेलेंट्स आएँगे that would be two point five four five आएँगे। बट ये ग्राम इक्विवेलेंट किसमें आए? इन ट्वेंटी फाइव एम एल, यानी कि जो हमने टाइट्रेट करने के लिए जो पच्चीस एम एल लिया था ना, उस पच्चीस एम एल में आपके पास एफ ई टू प्लस इतने ग्राम इक्विवेलेंट है। तो अगर कोई तुमसे ये पूछेगा कि आपके पास जो original F E two plus था, ओरिजिनल एफ ई टू प्लस आपके पास कितने एम एल का था? ढाई सौ एम एल का। अब ढाई सौ एम एल को तो आप यूज नहीं कर सकते ना, क्या करने के लिए? टाइट्रेशन करने के लिए। जैसे आप पूरा का पूरे आधे लीटर की तो चाय बनाओगे नहीं, तो वैसे ही अब कोई तुमसे अगर ये पूछेगा कि अगर पच्चीस एम एल में इतने पार्टिकल्स मौजूद हैं तो अगर आपके पास ढाई सौ एम एल का सोल्यूशन होता तो उसके अंदर डोंट you think कि इतने नंबर ऑफ पार्टिकल्स होते? ठीक है, ढाई सौ एम एल के लिए twenty five point four five particles होते, बिल्कुल होते। अब सुनो यहाँ से मेरी बात, यहाँ पे होती है लोगों से उनके रेडॉक्स के करियर, अ, कैरियर की सबसे बड़ी मिस्टेक। वो लोग क्या करते हैं, उन लोगों का बहुत उनके अंदर इच्छा होती है मोल मोल एनालिसिस लगाने की। ठीक है, वो लोग पता है क्या करते हैं, वो लोग यहाँ पे मोल मोल एनालिसिस लगा लेते हैं। ये कतई मत करना, रेडॉक्स में मोल मोल एनालिसिस के साथ आप काम मत करना, क्योंकि मोल मोल एनालिसिस का सबसे बड़ा ड्रॉबैक है the reaction should be balanced. अगर आपकी रिएक्शन बैलेंस भी है तो अच्छी बात है, बट मेरी तो रिएक्शन बैलेंस ही नहीं है। ठीक है, मैं तो बैलेंस रिएक्शन के साथ काम ही नहीं कर रही हूँ, मुझे तो पता ही नहीं है कि इन दोनों, मैंने बताओ क्या मैंने टाइट्रेशंस की कोई रिएक्शन लिखी, क्या मैंने F E S O four और के एम एन ओ फोर के बीच में कोई रिएक्शन लिखी, क्या मैंने उस रिएक्शन को बैलेंस किया? यार बैलेंस तो छोड़ो, मैं तो बिना रिएक्शन लिखे आपको F E S O four के कितने ग्राम इक्विवेलेंट है ये पता लगा के दे चुकी हूँ। तो मुझे ये पता ही नहीं है कि मेरी बैलेंसिंग क्या है। हो सकता है नीचे में जो बैलेंसिंग हो, नीचे की जो सेकेंड इक्वेशन हो, वहाँ पे F E S O four की स्टोकियोमेट्री पाँच हो और ऊपर वाले की स्टोकियोमेट्री तो क्योंकि एक है, तो तुम नीचे के पाँच F E S O four के मोल डायरेक्ट ऊपर तो पुट नहीं कर सकते ना, तो मोल मोल एनालिसिस मत अप्लाई करना। ठीक है, अनलेस एंड अनटिल क्वेश्चन आपको वेल बैलेंस करके ना दिया हो, आपने चीजों को वेल बैलेंस तरीके से ना निकाला हो, तब तक आप मोल मोल एनालिसिस का प्रयोग नहीं करेंगे। ठीक है, खत्म कहानी। ठीक है, बिल्कुल नहीं करेंगे। तो इससे मुझे ये पता चल गया कि मेरे पास एफ ई टू प्लस के इतने ग्राम इक्विवेलेंट है। ठीक है, इतने ग्राम इक्विवेलेंट मेरे पास एफ ई टू प्लस के हैं। अब पूरी की पूरी टाइट्रेशंस के दौरान हमारा सबसे बड़ा, अ, अजम्पशन होता है ठीक है, हमारे पास सबसे बड़ा अजम्पशन होता है कि चाहे हमारा सैंपल प्योर हो या चाहे हमारा सैंपल इम्प्योर हो, ठीक है, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट का हंड्रेड परसेंट ऑक्सीडेशन और हंड्रेड परसेंट रिडक्शन अकर्स। हम लोग ये मानकर चलते हैं कि हंड्रेड परसेंट ऑक्सीडेशन और हंड्रेड परसेंट रिडक्शन हुई होगी, यानी कि भले ही आपका एफई का सैंपल इम्प्योर है चलेगा, लेकिन आपके पास उस इम्प्योर सैंपल में जितना भी एफई था वो सारा का सारा एफई कन्वर्ट हो गया एफई टू प्लस में। ठीक है, वो सारा का सारा एफई कन्वर्ट हो गया किसमें, एफई टू प्लस में। So therefore I can write कि जितने भी आपके पास ग्राम इक्विवेलेंट्स है एफई के, that would be equal to gram equivalents of what आप लोगों के एफई टू प्लस। तो एफई टू प्लस के कितने ग्राम इक्विवेलेंट्स है ढाई सौ एम एल में, twenty five point four five, right. अच्छा, और अगर कोई मुझसे पूछेगा कि अगर आपको एफई के ग्राम इक्विवेलेंट निकालने होते तो आप मैडम ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते, ये सवाल मेरे पास किसी ने पूछ लिया, तो मैं उसको क्या जवाब दूँगी, कैसे निकालते आप? आप सिंपल उसमें बोलते कि जितना भी मास है आप मास को डिवाइड कर दो किससे, आप आपके इक्विवेलेंट मास से। यही मैं कहती बिल्कुल। क्या आपको एफई का मास दिया हुआ है? हाँ, वायर का मास हमको दिया हुआ था, ठीक है, देख लो कितना दिया है, वन पॉइंट फाइव वन। क्या आपको आयरन का इक्विवेलेंट मास दिया है? बिल्कुल दिया हुआ है, कितना, फिफ्टी सिक्स दिया हुआ है। ऐसे ही निकालते ना, यही तो एक तरीका होता निकालने का, ठीक है, यही एक तरीका होता। अब इसके अलावा अब मैं क्या करूँ बताओ, अब मैं इसके आगे क्या करूँ, अब इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें? तो अब देखो इसको ऐसे करेंगे, दो मिनट। हम्म, अब अगर किसी ने तुमसे पूछा कि बताओ भैया आपके पास जो वन पॉइंट, अ, कितना दिया है, फाइव वन, इतना आपको आयरन का मास दिया है, बट क्या ये वन पॉइंट फाइव वन आपका सही में प्योर है क्या? तो आप क्या बोलोगे, यही सेम लॉजिक है यार, मैंने मिटा क्यों दिया पूरा, ठीक है, ये देखो, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे वन पॉइंट फाइव वन पुट कर देंगे। तो वन पॉइंट फाइव वन पुट मत करो, आपको मास दिया है बट वो इम्प्योर मास है। क्या इम्प्योर आयरन कभी ऑक्सीडाइज हुआ होगा क्या? डेफिनेटली not. तो ये जो twenty five point four five value आई है ये प्योर आयरन की वजह से आई है। तो इस प्योर आयरन के करस्पॉन्डिंगली ये जो मास भी निकल कर आएगा, ये मास भी कैसा निकल के आएगा, प्योर निकल के आएगा, ठीक है, ये मास भी कैसे निकल के आएगा, प्योर निकल के आएगा। अब ध्यान रखना, हमने जो ये पूरी कैलकुलेशंस की है ये एमएल में की है, इसका मतलब ये ग्राम इक्विवेलेंट्स नहीं है, ये मिली है, मिली मिली इक्विवेलेंट्स है ये। ये सबरे के सब क्या है आपके मिली है। यहाँ से भी लोगों से देखो मिस्टेक हो जाती है, मिली वर्ड पे हम लोग फोकस नहीं करते हैं, ठीक है, ये मिली है। तो यहाँ से जो तुम्हें मास निकल के आएगा twenty five point four five और आपके फिफ्टी सिक्स, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये मास आप लोगों का क्या होगा, ये मास आप लोगों की प्योर आयरन का होगा। उस वन पॉइंट कितना था सैंपल 1.51 ग्राम के सैंपल में प्योर आयरन कितने ग्राम है? तो यहाँ से मास कितना निकल के आएगा इन दोनों को मल्टीप्लाई करके इतना मिलीग्राम आएगा। क्यों मिलीग्राम? क्योंकि मिली इक्विवेलेंस है। तुम चाहो तो इसको थाउजेंड से डिवाइड करके इसको कन्वर्ट कर लो ग्राम में, तो तुमको पता चल गया बेसिकली कि आप लोगों के पास इतना ग्राम आयरन ही आप लोगों का क्या है, आप लोगों का यही आयरन आपका क्या है, प्योर। आपको टोटल मास मतलब मास ऑफ एफई आपको दिया हुआ कितना था, आपको 1.51 ग्राम दिया था, और बेसिकली उस 1.51 में वन में से सिर्फ प्योर कितना है, इतना है, बाकी क्या है आप लोगों का क्या है बताओ, बाकी आप लोगों का क्या है, इम्प्योर है। तो प्योर कैसे निकालेंगे, ये इस तरीके से। अब तो ये सादी कैलकुलेशन है और तो कुछ भी नहीं है, बस कैलकुलेशन कर लेना, आंसर आ जाएगा। तो हमने क्या किया, पूरी कैलकुलेशंस करके बैक ट्रेसिंग करते हुए हम यहाँ तक पहुँचे कि आपके पास जो F E S O four solution था, टाइट्रेशन करके उसके पास कितने इक्विवेलेंट्स हैं, वो उतने एम एल में है। तो जो इनिशियली आपको जितना एम एल दिया गया था उसमें कितने होंगे, हमने ये सोचा। फिर हमारे पास 250 एम एल में मौजूद जितने भी इक्विवेलेंट्स आए वो एफ ई टू प्लस के आए, एफ ई के नहीं आए, बट हम लोगों का अजम्पशन काम आया कि या तो 100% न्यूट्रलाइजेशन होता है या तो 100% रेडॉक्स होता है। फिर उसके बाद क्या हमने वहां पे मास की वैल्यू पुट कर दी, क्या नहीं, क्योंकि ये जो आपको वैल्यू मिली है ये एक्सपेरिमेंट के वाया मिली है, और एक्सपेरिमेंट यानी कि टाइट्रेशन के द्वारा जो वैल्यू मिलती है वो वो वैल्यू होती है जो एक्चुअल में रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रही है। तो इससे हमने ये ढूंढ लिया कि एक्चुअल में कितना मास पार्टिसिपेट कर रहा है, और जैसे ही हमें पता चल गया कि एक्चुअल में कितना मास पार्टिसिपेट कर रहा है, हमने उसका परसेंटेज प्योरिटी निकाल लिया। Done, we are done with it. तो थोड़ा सा सवाल हिंदी था बट it was easy. अब कुछ क्वेश्चंस मैं तुम लोगों को होमवर्क में दे रही हूँ, आंसर मैं बता दूंगी किसके कितने कितने आते हैं, डिटेल, अ, रीड करके मैं बता देती हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखो ये है आपका F A S, ferrous ammonium sulphate, ये हाइड्रेटेड है, ये देखो एक्स एच टू ओ, जैसे बचपन में आप नहीं पढ़ते थे copper sulphate C U S O four five H two O, तो वैसे ही यहाँ पे एक्स एच टू। वैसे भी इस क्वेश्चन में हमें एक्स ही निकालना है। तुम्हें ऐसा लगेगा कि मैडम ये सवाल तो अभी आपके ऊपर सिखाए गए किसी भी सवाल के जैसा नहीं है, तो मैंने ऐसा कहा भी नहीं कि जो मैं सिखा रही हूँ वही पेपर में आएगा। लॉजिक देखो वही रहेगा। दुनिया में हर इंसान सेम ही चीज पढ़ता है बट सबके मार्क्स अलग आते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने दिमाग की बुद्धि का किस प्रकार से उपयोग करता है, अपने बेसिक कंसेप्ट को कब कहाँ कैसे इस्तेमाल करता है, ये उस पर डिपेंड करता है। ठीक है, ऑब्वियस है कि F E S O four है तो ये एक रिड्यूसिंग एजेंट होगा, इसको आप H two S O four में डिसॉल्व कर रहे हो और उसके बाद आप इसको K two C R two O seven के साथ टाइट्रेट कर रहे हो, तो ये ऑब्वियस है कि आपका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो law of equivalence reducing agent के वर्सेस लगेगा और आप लोगों के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के वर्सेस लगेगा। बोलो क्या होता है लॉ ऑफ इक्विवेलेंस? सबसे पहले आता है वैलेंसी फैक्टर।
आपको पता होना चाहिए इस क्वेश्चन में वैलेंसी फैक्टर क्या है। चलो कोई बात नहीं, बाद में निकाल लेंगे मैडम। पहले ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के बारे में बात करो। K two C R two O seven का जो वैलेंसी फैक्टर होता है वो होता है छः, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय उसकी मोलैरिटी कितनी दी हुई है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, उसका वॉल्यूम कितना दिया हुआ है twenty one point two five, यानी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के बारे में मुझको सारी जानकारी दी गई है। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, उसने क्या बोला है कि ऊपर वाले सवाल के जैसा ही है कि 10 ग्राम मेरे पास एफ ए एस था, उस एफ ए एस को मैंने 250 एम एल के डाइल्यूट H two S O four में डिसॉल्व किया। यानी कि एफ ए एस बेसिकली हमारे पास पाउडर्ड फॉर्म में होता है, हम एफ ए एस का सोल्यूशन बना रहे हैं। जैसे लास्ट केस में हमने क्या किया था, आयरन वायर को डिसॉल्व करके 250 एम एल का सोल्यूशन बनाया था, तो यहाँ पे हम एफ ए एस को डिसॉल्व करके 250 एम एल का सोल्यूशन बना रहे हैं। लेकिन क्या तुम्हारे घर में अगर आधा लीटर दूध आता है तो क्या तुम आधा लीटर दूध एक ही बार में चाय बनाने के लिए इस्तेमाल कर लेते हो क्या? मे बी किसी के घर में जॉइंट फैमिली होगी तो कर भी लेते होंगे, बट उनके घर में दूध भी ज़्यादा आता होगा, बट तुम नहीं करते। तुम क्या करते हो, स्मॉल क्वांटिटी या कप ऑफ मिल्क आप यूज़ करते हो। तो सिमिलरली हमने वहाँ से क्या किया, उस ढाई सौ एम एल में से 25 एम एल हमने पिपेट आउट किया और उस 25 एम एल का हम टाइट्रेशन कर रहे हैं किसके साथ, आपके K two C R two O seven के साथ। ठीक है, क्या मेरे पास उस particular F E S O four dot N H four two S O four क्या, क्या मेरे पास उसकी मोलैरिटी है, नहीं पता, और जानने में इंटरेस्ट भी मत रखो। आप बोलो कि मैडम हम उसकी मोलैरिटी निकाल के देते हैं, ठीक है, आप या फिर चलो ठीक है मोलैरिटी निकाल के देंगे। मल्टीप्लाई, सबसे ज़रूरी चीज, हाय राम, उसका वैलेंसी फैक्टर यहाँ पे आप क्या लोगे, ये सबसे आवश्यक सूचना है कि आप यहाँ पे उसका वैलेंसी फैक्टर क्या लेने वाले हो। तो अब यहाँ पे इसका वैलेंसी फैक्टर, ये हमारे लिए समस्या आ गई, कोई समस्या नहीं है। आप इस पूरे क्वेश्चन को ऐसे कर ही क्यों रहे हो, आप सिंपल ये लॉजिक लगाओ ना कि आपके पास कितने मिली इक्विवेलेंट्स है, किसके, एफ ई टू प्लस के, किसके बराबर होगा आपके मिली इक्विवेलेंट्स किसके, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के। तो यहाँ से आपके पास मिली इक्विवेलेंट्स किसके आ गए, एफ ई टू प्लस के आ गए। ठीक है, कैलकुलेशन कर लेना। मिली इक्विवेलेंट्स आने के बाद मैं क्या करूं, मुझे तो उस एफ ई टू प्लस के मिली इक्विवेलेंट्स अगर रियलिटी में कोई निकालने को कहता कि भाई निकाल जाकर, तो मैं क्या करती, मैं फॉर्मूला लगाती। कौन सा वाला फॉर्मूला लगाती, मास अपॉन में क्या लगाते, इक्विवेलेंट मास, यही लगाते फॉर्मूला। तो इससे हम लोगों को क्या मिल जाते, मिली इक्विवेलेंट्स मिल जाते, यही फॉर्मूला होता।
अब क्या ये क्वेश्चन में मुझे मास की वैल्यू टेन ग्राम पुट करनी चाहिए जो कि मुझे दी गई है? बिल्कुल करनी चाहिए। इस क्वेश्चन में हम मान के चलेंगे कि हमारा सैंपल प्योर है, क्योंकि इसमें आपको ना तो कोई इंप्योरिटी का जिक्र है और ना ही परसेंटेज ऑफ मास पूछा गया है। तो मान के चलेंगे कि सैंपल प्योर है, तो यहाँ पे टेन ग्राम आपका वैसे का वैसे पुट हो जाएगा। अब बात आती है इक्विवेलेंट मास की। अब इक्विवेलेंट मास भैया जी तुम क्या पुट करने वाले हो, वो आपका सबसे जरूरी चीज। तो इक्विवेलेंट मास होता क्या है? इक्विवेलेंट मास होता है आप लोगों का मोलर मास, ठीक है, डिवाइडेड बाय बोलो कितना, आपका वैलेंसी फैक्टर। ये है आप लोगों का कैलकुलेशन। अब उससे भी जरूरी सूचना, मोलर मास कैसे निकालेंगे, ठीक है, मोलर मास कैसे निकालोगे आप, ये आप कैलकुलेट करके दिखाओ। तो निकालो यहाँ से मोलर मास और क्या। तो लेकिन अब याद रखना, यहाँ से आपने जो ये मास पुट किया है ये ग्राम में किया है। देखो मेरे से यहाँ एक गलती हो रही थी, और हम जो कैलकुलेशंस करते हैं ये मिली में करते हैं। तो अगर मिली में कैलकुलेशंस कर रहे हो तो मास भी याद रखना किसमें होना चाहिए, मिलीग्राम में होना चाहिए। तो मिलीग्राम में करने के लिए मैं इसको क्या कर देती हूँ, थाउजेंड से मल्टीप्लाई। ठीक है, मैं यहाँ से इसको क्या कर देती हूँ, थाउजेंड से मल्टीप्लाई। अच्छा, समझ में आ रही बात, इसको हमने क्या कर दिया, थाउजेंड से मल्टीप्लाई। ओके, अब यहाँ से मेरे पास जो मिली इक्विवेलेंट्स आए थे, ये मिली इक्विवेलेंट्स मेरे किसमें निकल के आए थे, ये मिली इक्विवेलेंट्स टाइट्रेशन करने पे निकल कर आए थे। और टाइट्रेशन कितने एमएल के लिए किया गया था, 25 एमएल के लिए किया गया था। बट क्वेश्चन में सोल्यूशन कितने एमएल का बनाया गया है, 250 एमएल का। तो अगर यही टाइट्रेशन 250 एमएल के लिए किया जाता तो आपके जो मिली इक्विवेलेंट्स होते वो क्या हो जाते, मल्टीप्लाई बाय टेन। क्यों मल्टीप्लाई बाय टेन, पच्चीस के लिए इतना है तो 250 के लिए ऑब्वियसली उसका टेन टाइम्स ही होगा ना। ठीक है, तो ये किसके लिए निकल के आया है, ये 250 एमएल। याद रखना टाइट्रेशन से निकाले हुए इक्विवेलेंट्स या मिली इक्विवेलेंट्स कभी भी डायरेक्टली यूज मत कर लेना, पहले देखना कितने वॉल्यूम के लिए ओरिजिनली आपको वो चीज चाहिए है। ठीक है, तो ये आपका कैलकुलेशन पार्ट है। अब बात आती है यहाँ पर हम लोग आप लोगों का ये क्या रखने वाले हैं, what do you से, क्या नाम है उसका, uh, क्या कहते हैं उसको, वैलेंसी फैक्टर कितना रखेंगे। तो देखो मेरे पास क्या है, फेरस अमोनियम सल्फेट है, राइट। फेरस अमोनियम सल्फेट को अगर कोई मुझसे पूछेगा कि उसमें उसका आ, क्या कहते हैं वैलेंसी फैक्टर कितना है, तो यहाँ पे हमारी गाड़ी अटक जाएगी। ठीक है, यहाँ पे मेरी गाड़ी अटक जाएगी। क्यों? क्योंकि F E two plus, ferrous ammonium sulphate यानी कि F E two plus, F E two plus को अगर मैं H two S O four में डिसॉल्व कर रही हूँ तो सिर्फ और एक सोल्यूशन बन रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक सोल्यूशन बन रहा है, यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं हो रहा है किसमें, ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो वैलेंसी फैक्टर को जीरो मत लिख देना, ठीक है, यहाँ पे हम लोग वैलेंसी फैक्टर के कंसेप्ट का कोई भी यूज नहीं है। ठीक है, डायरेक्ट यहाँ पे मोलर मास, बस यहाँ से आप कैलकुलेशन कर लो तो क्या होगा, देखो टेन और टेन तो गया, और उसके बाद क्या हो जाएगा यहाँ पे? सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा। अच्छा ट्वेल्व नहीं करते। Two into twenty one point two five कर लेते हैं तो वो हो जाएगा फोर्टी टू पॉइंट फाइव और फोर्टी टू पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करोगे अगर ट्वेल्व से, नहीं ट्वेल्व नहीं, कितना? सिक्स से, ठीक है, ट्वेल्व कहाँ से आएगा? तो टू फिफ्टी फाइव हो जाएगा। और ये पूरा कट पिटा के यहाँ से मेरे पास जो मोलर मास की वैल्यू निकल कर आनी है, वो आप लोगों की कैलकुलेशंस करनी पड़ेगी यार इसमें twenty one point two five ठीक है, कर लेते हैं। Twenty one point two five multiply by zero point zero two multiply by six तो आता है ये पूरा कैलकुलेशंस कर लेना, ये आंसर आ जाएगा ट्रिपल फोर पॉइंट फोर। ठीक है, क्या? ग्राम की मिलीग्राम, ग्राम की मिलीग्राम, ग्राम की मिलीग्राम, हमने इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर लिया था, तो चेक करना पड़ेगा कितना आ रहा है ये। टू पॉइंट फाइव फाइव आता है ये पूरा कैलकुलेशन, और टू पॉइंट फाइव फाइव को अगर मैं डिवाइड बाय थाउजेंड करूँ तो ये आंसर आएगा ज़ीरो पॉइंट, एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, दो मिनट रुको, मैं अभी एक यहाँ से मोलर मास आ जाएगा थाउजेंड डिवाइडेड बाय आपका टू पॉइंट फाइव फाइव ये आएगा, है ना, बिल्कुल। और यहाँ से निकल के आएगा आपका मोलर मास। ये मैं एक्चुअली गड़बड़ कर रही थी, मैं उसको मल्टीप्लाई करने लेके चली गई थी यार, ये कैलकुलेशन तो मैं नहीं कर डाली तुम्हारे बिहाफ पे, ठीक है। तो यहाँ से मोलर मास आ रहा है three ninety two point one five, ठीक है। अच्छा, अब ये आ गया आप लोगों का what, molar mass. अब मुझे एक बात बताओ, F E S O four का क्या तुम मोलर मास नहीं निकाल सकते? एफ ई का कितना होगा फिफ्टी सिक्स, एस में एस का कितना होगा आपका थर्टी टू, ओ फोर का कितना होगा आपका sixty four, N H four whole twice two, तो एन एच फोर का कितना होता है चौदह प्लस चार अठारह, अठारह और दो छत्तीस, ठीक है, उसमें भी एक एस ओ फोर, तो एस ओ फोर का कितना हो जाएगा thirty two plus sixty four plus X times of H two O, तो एक एच टू ओ अठारह का होता है तो X H two O eighteen X का होगा। तो बेसिकली इन सब की एडिशन जितनी भी आती है कर लेते हैं, आ, छः और ये तीन, ninety six plus ninety six, ये हो गया आप लोगों का एक पार्ट, ठीक है, one ninety two, one ninety two में आपने फिफ्टी सिक्स ऐड कर दिया और फिर एक थर्टी सिक्स भी ऐड करना है तो टू एटी फोर, तो two eighty four plus eighteen X, ये मॉलिक्यूलर मास आना चाहिए, बट मॉलिक्यूलर मास कितना आया है इतना, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू पॉइंट में समथिंग आएगी, बट ऑब्वियस है कि एक्स आप लोगों का एक वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, वो पॉइंट में तो हो नहीं सकता, आप क्योंकि वो पॉइंट में हो नहीं सकता तो आप उसको नियरेस्ट डेसिमल में आप क्या कर लीजिएगा, आप उसको कन्वर्ट कर लीजिएगा, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। अब एक मिनट, ये क्वेश्चन तुम कर लोगे, इस क्वेश्चन में तुम्हें मेरी कोई हेल्प नहीं लगेगी। हाँ, इसमें हेल्प तुम्हें बस एक जगह लग सकती है, वो मैं तुम्हें अभी कर देती हूँ। ये जो आपको पर्टिकुलर क्वेश्चन दिया है, मतलब आपको दिया हुआ है रिड्यूसिंग एजेंट, इस रिड्यूसिंग एजेंट का वैलेंसी फैक्टर निकालने में आपको तकलीफ आ सकती है, है ना। डबल सॉल्ट है, कोई दिक्कत नहीं। देखो के दुनिया में के प्लस ही रहता है हमेशा। सी टू ओ फोर पे अपनी नजरें गड़ाओ, ऐसे कितने सी टू ओ फोर है उस पर फोकस करो। एक सी टू ओ फोर, दूसरा सी टू ओ फोर, एक सी टू ओ फोर होता है, ठीक है, तो कितने सी ओ टू बनते हैं एक सी टू ओ फोर के होने से? दो सी ओ टू बनते हैं। तो अगर दो सी टू ओ फोर है बेसिकली, दो सी टू ओ फोर की पावर टू निगेटिव है, तो कितने सी टू मतलब कितने सी ओ टू बनेंगे? चार सी ओ टू बनेंगे, बस खत्म। ये कंसेप्ट आपके लिए आपको यूज करना है वैलेंसी फैक्टर को निकालने के लिए। और दूसरी यहाँ पे बिगेस्ट मिस्टेक सुन लो जो लोगों से होती है, वो लोग वैलेंसी फैक्टर निकालते वक्त स्टोक्योमेट्री को कंसिडर करते हैं। आप यहाँ पे वैलेंसी फैक्टर कैलकुलेट करते वक्त स्टोक्योमेट्री को इग्नोर करोगे हर बार, इस बार नहीं हर बार। While calculating valency factor ignore stoichiometry, normal इसके तहत आपको कैलकुलेशन करने का है, ठीक है। तो अब तो तुम में से कई लोगों को याद भी होगा कि क्या होता है इसका वैलेंसी फैक्टर, है ना, ठीक है। और के एम एन ओ फोर का मीडियम कुछ बताया गया है क्या? हम्म, ना, के एम एन ओ फोर का मीडियम नहीं बताया। तो अगर के एम एन ओ फोर का मीडियम नहीं बताया है तो फिर क्या मान के चलेंगे बताइए? फिर तो आपको वही मानना होगा, क्या कहते हैं आपका पाँच, ठीक है। अच्छा, और इसके अलावा तो कुछ नहीं है ना, देख लें तो मुझे एक बार। हम्म, हम्म, ठीक है, बस आपको स्टोक्योमेट्री को कंसिडर नहीं करना, मतलब बेसिकली ये देख लेना कि कितने कार्बन इन्वॉल्व है, तो टोटल चार कार्बन हो गए, ठीक है। मतलब जो आप कैलकुलेशंस करते हो ना टू एक्स माइनस, उस कैलकुलेशंस के दौरान आप इसको क्या करोगे, इग्नोर करोगे, किसको, स्टोक्योमेट्री को। लेकिन जब आप वैलेंसी फैक्टर निकालते वक्त मल्टीप्लाई करते हो ना कितने एटम्स क्या एटम्स, उस वक्त कंसिडर करना। तो यहाँ से इस चीज का आंसर आ जाता है zero point zero two zero three molar, ये आंसर मेरे पास दिया हुआ है, ठीक है। निकाल के देखोगे, इनकेस अगर आंसर मैच नहीं होता है तो फिर बताना, वैसे हो जाएगा, मुझे इस बात पे पूरा यकीन है। और यहाँ पे आपको देखो 25 एम एल आयोडीन का सोल्यूशन दिया हुआ है, इतना इतना, आपको मास ऑफ आयोडीन कितना लगेगा, क्या लगेगा, ये सारी बातचीत वो तुमसे पूछ रहा है, ठीक है। इसको भी देख लो और एक इसको देख लो, पहले इसको पहले देख लो। आपके पास एक ऑक्सैलिक एसिड डाइहाइड्रेट है, मतलब बेसिकली वो ये पूछ रहा है H two C two O four dot two H two, dot बोलना नहीं चाहिए, मैं बोल दी हूँ। इसका आपको वेट दिया हुआ है, इसको आप इसका सोल्यूशन बना रहे हो ढाई सौ एम एल में, लेकिन आप यूज कितना कर रहे हो, सिर्फ पच्चीस एम एल, ठीक है। किसके साथ, के एम एन ओ फोर के साथ। और आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की मोलैरिटी निकालनी है, ठीक है, आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की मोलैरिटी निकालनी है। आप कैसे करेंगे, देखो कैसा कंसेप्ट हमेशा हम यूज करते थे कि मिली इक्विवेलेंट किसके, आपके रिड्यूसिंग एजेंट के इक्वल टू मिली इक्विवेलेंट किसके, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के एम एन ओ फोर है, वो भी एसिडिक मीडियम में, तो वैलेंसी फैक्टर पाँच होगा। मल्टीप्लाई उसका वॉल्यूम आपको कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है twenty four point five five, लेकिन इस बार उसकी मोलैरिटी नहीं दी, हर बार दी हुई रहती है, कोई दिक्कत नहीं। तो इस बार जरूर लेफ्ट हैंड साइड की कोई ना कोई इंफॉर्मेशन दी हुई होगी। क्या लेफ्ट हैंड साइड का आपको वैलेंसी फैक्टर पता है? पता है। सी टू ओ फोर हमेशा कन्वर्ट होता है किसमें, सी ओ टू में। और इस पूरी प्रोसेस के दौरान जो वैलेंसी फैक्टर रहता है पूरे सिस्टम में, जो वैलेंसी फैक्टर रहता है वो कितना रहता है आप लोगों का, दो। तो वैलेंसी फैक्टर रहेगा दो। क्या आपको इसका वॉल्यूम दिया है? बिल्कुल दिया है, पच्चीस एम एल। क्या तुम्हें इसकी मोलैरिटी दी हुई है? नहीं, मोलैरिटी तो नहीं दी। तो मोलैरिटी निकालो। कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखो। मोलैरिटी निकालने के लिए इनिशियल डेटा दिया है 1.52 ग्राम के क्रिस्टल्स ऑक्सैलिक एसिड के आप डिसॉल्व कर रहे हो ढाई सौ एम एल के पानी में, ठीक है। यानी कि अगर कोई मुझसे ये पूछेगा कि मोलैरिटी ऑक्सैलिक एसिड की कितनी है, तो मैं ये कहूंगी 1.52 उसका मास डिवाइडेड बाय उसका मोलर मास, जो कि कितना होता है 254, निकाल के देख लेना, डिवाइड बाय उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना है ढाई सौ एम एल। अब मोलैरिटी निकालते वक्त तो यार वॉल्यूम को मिलीलीटर में नहीं रखना पड़ता है, वहां तो आपको उसको लीटर में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो ये हो जाएगा वन बाय फोर। पूरी कैलकुलेशंस कर लो तो यहां से मोलैरिटी ऑक्सैलिक एसिड की कितनी निकल के आएगी, इतनी निकल के आने वाली है, ठीक है, इतनी मोलैरिटी निकल के आएगी। क्या किसी को ऑक्सैलिक एसिड की मोलैरिटी, अच्छा मैंने यहाँ पे एक मिनट 254 कैसे ले लिया, सॉरी मुझे के एम एन ओ फोर का याद रह गया। ऑक्सैलिक एसिड का जो मॉलिक्यूलर मास है ना वो तो तुम्हारा 63 रहता है यार, 63 रहेगा, सॉरी, ठीक है, यहाँ 63, इसको काट देना, ठीक है, 63 ये आएगी आप लोगों की मोलैरिटी, किसकी, ऑक्सैलिक एसिड की, ठीक है, ये मोलैरिटी आएगी। खत्म कहानी। इस मोलैरिटी को उठाओ और यहाँ पे जाकर पुट कर दो, बस जैसे ही पुट करोगे तुम्हें ऑक्सैलिक एसिड की मोलैरिटी निकल कर मिल जाएगी। तो हर बार आप नीचे से ऊपर की तरफ जाओ ऐसा नहीं होता है, कई बार आप ऊपर से नीचे की तरफ भी आ सकते हो। और इसका जो आंसर है वो कुछ इस, अरे यार इसका जो आंसर है वो कुछ ये है, ये ठीक है, डन। अब एक आखिरी सवाल, इसके बाद हम इस चीज को ओवर करते हैं। क्या बोला है, 25 ml of a solution of iodine in Ki require 26.5 ml 0.095 molar Na2SO3 solution to titrate the iodine. हे भगवान, determine molarity of iodine solution and mass of iodine per litre of solution. ठीक है, समझते हैं इस चीज को आगे। सबसे पहले तो क्वेश्चन को आपको ये देखकर आइडेंटिफाई करने का है कि वो आयोडोमेट्रिक का सवाल है कि वो आयोडीमेट्री का सवाल है। अगर तुम ये आइडेंटिफाई कर, सॉरी, ये आइडेंटिफाई कर सकते हो तो ही आगे बढ़ना, अगर आइडेंटिफाई नहीं कर सकते तो फिर आगे बढ़ के कोई मतलब नहीं है। ठीक है, ये सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन तुम्हारी होनी चाहिए। तो सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे आपको आई टू दिख रहा है, ठीक है, आपको यहाँ पे N A two S two O three दिख रहा है। सिंपल सा लॉजिक लगा लो, equivalents of I two equal to equivalent of hypo. अब हाइपो यानी कि N A two S two O three, तो तुम्हें इतना तो पता होना चाहिए कि N A two S two O three यानी कि एस टू ओ थ्री की पावर टू निगेटिव कन्वर्ट होता है एस फोर ओ सिक्स की पावर टू निगेटिव में, ताकि तुम क्या कैलकुलेट कर सको, वैलेंसी फैक्टर कैलकुलेट कर सको। ये तुमको पता होना चाहिए। ठीक है, तो वैलेंसी फैक्टर तुम कैलकुलेट करके यहाँ पुट कर दोगे। मल्टीप्लाई, हाइपो की मोलैरिटी दी हुई है, हाइपो का वॉल्यूम दिया हुआ है क्या, बिल्कुल दिया हुआ है। चलो, तो राइट हैंड साइड की तो सारी इंफॉर्मेशन बेसिकली आपको दी हुई है। ठीक है, और उसके बाद 25 एम एल ऑफ सोल्यूशन, ठीक है, क्या बोल रहा है, 25 M L of solution of iodine आपको रिक्वायर हो रहा है क्या करने के लिए, आपके के आई में। अच्छा ठीक है, तो इस क्वेश्चन में हुआ क्या कि आपका जो आई टू है, आपका जो भी आई टू है वो आई टू के आई में यानी कि आई निगेटिव में कन्वर्ट हुआ, लेकिन कितना एम एल, पच्चीस एम एल वो बोल रहा है कि कितना एम एल है, पच्चीस एम एल है। ठीक है, अब आई टू का वैलेंसी फैक्टर कितना होता है, टू होता है, आई टू से two times of I negative बनेगा। अच्छा, और उसके बाद उसका वॉल्यूम आपको दिया हुआ है कितना, पच्चीस एम एल आपको दिया हुआ है इसका वॉल्यूम। यहाँ पे मोलैरिटी आपको नहीं पता तो मोलैरिटी यहाँ से आई टू की निकल कर आ जाएगी, खत्म। तो ये आ गई मोलैरिटी। अब पूछ रहा है कि आयोडीन का पर लीटर मास कितना होगा। पर लीटर मतलब मोलैरिटी के फॉर्मूले में आप क्या करो, मास पुट करो, मोलर मास की वैल्यू पुट करो आयोडीन की, पर लीटर मतलब वॉल्यूम को वन लीटर डालो, वहाँ से मास कितना आएगा वो निकाल लेना। तो मैं आंसर बता देती हूँ, मास आता है twelve point seven eight nine gram और जो मोलैरिटी यहाँ से निकल कर आती है वो आती है zero point zero five zero three five molar. ठीक है, ये है इसका आंसर। तो ये हम लोगों ने बेसिक टाइट्रेशन से रिगार्डिंग सवाल कर लिए। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा इसी वीडियो के बाद, that would be back titrations and double titrations. ये हमारे कल के टॉपिक का फोकस है। कल हम बैक टाइट्रेशंस पढ़ेंगे और डबल टाइट्रेशंस पढ़ेंगे। इस तरीके से टाइट्रेशन टॉपिक समाप्त हो जाएगा। ठीक है, after finishing the topic of titrations, उसके रिगार्डिंग कुछ एडवांस लेवल के सवाल हैं, बट वो फिलहाल अभी हम लोग नहीं देखने वाले हैं। ठीक है, वो हम बाद में देखेंगे, बाद में, बाद में, फ्यूचर में, अभी भी नहीं। इवन मैं अभी इसमें वीडियोस भी नहीं डालूंगी क्योंकि मुझे नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करना है। ठीक है, क्या रहेगा उसमें आपका बैक टाइट्रेशंस, डबल टाइट्रेशंस, और उसके बाद हमको volume strength of H two O two ये टॉपिक पढ़ना है। और इसके अलावा जो इंडिकेटर थ्योरी मैंने केमिकल आयोनिक इक्विलिब्रियम में नहीं पढ़ाई थी, वो इंडिकेटर थ्योरी हम यहाँ पढ़ेंगे। और उसके बाद एक और टॉपिक था कि आपके पास रेडॉक्स रिएक्शंस कितने टाइप्स की होती हैं, वो टाइप्स पढ़ेंगे। तो बेसिकली मोटा मोटी तौर पे छोटे छोटे आपके पाँच छः टॉपिक्स बाकी हैं। सो बाय संडे ये चैप्टर करते हैं हम ओवर, और मंडे से जो चैप्टर हम लोग स्टार्ट करेंगे that would be gaseous state. ठीक है, कि एक बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है गैशियस स्टेट का, फॉर्मूला बेस्ड है, ज़्यादा दिमाग लगाने लायक कोई चीज़ उसमें है नहीं। रियल गैसेस, आइडियल गैसेस के बारे में कर्व्स है, वहाँ पे ग्राफ्स है, कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर है, ये सारी चीज़ें। तो जो नेक्स्ट चैप्टर रहेगा वो गैशियस स्टेट रहेगा। After finishing the gaseous state ऐसा कोई भी चैप्टर आपके इलेवेंथ के फिजिकल केमिस्ट्री का नहीं बचेगा जो मेरी तरफ से पेंडिंग हो। ठीक है, फिर हम लोग उसके बाद इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में इलेवेंथ की मूव कर जाएंगे। वो उतनी ज़्यादा नहीं है क्योंकि आधे से ज़्यादा काम वो तुम्हें ही करना है, लाइक हाइड्रोजन, एस ब्लॉक, ये सब वो तुम्हें ही करना है। वो मैं तुम्हें बताऊंगी किस ऑर्डर में करना है। हम इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे वो फिजिकल का ही स्टार्ट करेंगे, बट ट्वेल्थ वाला। ट्वेल्थ में कौन सा फिजिकल का चैप्टर हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं? केमिकल काइनेटिक्स। ठीक है, केमिकल काइनेटिक्स हम देखेंगे। हमने, मैंने कहा था कि ionic equilibrium, chemical equilibrium, chemical kinetics, तो इसके बाद का गैशियस स्टेट के बाद जो चैप्टर पढ़ोगे या तो वो केमिकल काइनेटिक्स होगा या फिर वो सोल्यूशन एंड कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज होगा। इन दोनों में से कोई एक, probably solution and colligative properties रहेगा। ठीक है, सोल्यूशन, केमिकल काइनेटिक्स और सरफेस केमिस्ट्री, ये तीन हम लोगों को बंच अभी क्लियर करना है। तो अभी इस चीज़ को यहाँ रोकते हैं फिलहाल।